Hello and very good evening everyone. So guys, आज के क्लास में अपने करने वाले हैं बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर का एक थोड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट जिसमें अगर क्वेश्चन आया तो ज्यादा मार्क्स का आएगा, अकोमोडेशन बिल। तो अकोमोडेशन बिल का कॉन्सेप्ट जनरली लोगों को टफ लगता है, बट आज के क्लास का अगर आप लोग डिस्कशन अच्छे से फॉलो करते हो तो आप लोगों को ये टॉपिक बहुत ज्यादा इजी लगेगा और आप लोग एक्सपेक्ट मतलब होप करोगे कि काश एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आ जाए so that you score the full marks. तो डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं गाइस, अकोमोडेशन बिल। तो सबसे पहले मीनिंग समझते हैं सर, अकोमोडेशन बिल का मतलब क्या हुआ। तो मानो दो फ्रेंड है, एक है साकेत और एक है जानवी, ठीक है। ये लोग दोनों को पैसा का जरूरत है, पैसा खैर सभी को चाहिए, भव्य और देशना बोल लो, पैसा का बहुत सारा जरूरत है। तो पैसा अब दोनों के पास है नहीं, अरेंजमेंट करना है फाइनेंस का। फाइनेंस का अरेंजमेंट कैसे करना चाहता है साकेत, बोलता है जानवी को दिमाग लगा करके, बोलता है कि देख जानवी, हम एक ना बिल रेस करता है, तेरे को बिल रेस करता है, तुम वो बिल एक्सेप्ट कर ले। ये ड्रॉ करेगा Saket and Janvi will accept the bill, ठीक है। किसके पास बिल रिसीवेबल हो गया और किसके पास बिल्स पेबल हो गया बोलो तो? साकेत के लिए हो गया सर बिल्स रिसीवेबल, जानवी के लिए हो गया bills payable. से फॉर एग्जांपल बिल का अमाउंट है पचास हजार रुपया, ठीक है। अब साकेत के पास बिल्स रिसीवेबल है पचास हजार रुपए का, वो क्या करेगा, इस bills receivable rupees fifty thousand को लेकर के जाएगा बैंक के पास। बैंक को बोलेगा बैंक बैंक मेरे पास ये बिल रिसीवेबल है, तुम प्लीज इसको डिस्काउंट कर दो, ठीक है। बैंक इसको डिस्काउंट करेगा और बोलेगा कि थाउजेंड रुपीज हम डिस्काउंटिंग चार्जेस काट लेंगे, और वो रेमिट करेगा बोलो कितना साकेत को, ओनली फोर्टी नाइन थाउजेंड। तो Saket will receive forty nine thousand from bank, हजार रुपया बैंक, बैंक अपने पास रख लेगा। ये फोर्टी नाइन थाउजेंड, ये फोर्टी नाइन थाउजेंड साकेत क्या करेगा, डिवाइड कर लेगा। वो आधा आधा, मतलब दोनों को आधा आधा पैसा का जरूरत था, तो वो आधा बोलो कितना अमाउंट, ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड transfer कर देगा जानवी को, ठीक है। से फॉर एग्जांपल थ्री मंथ्स का बिल है, थ्री मंथ्स का बिल है। अब तीन महीना बाद वापस से ये पैसा लौटाना है कि नहीं लौटाना बैंक को? लौटाना पड़ेगा। किसको लौटाना है? जानवी के पास बिल्स पेबल है, Janvi is liable to pay to bank कितना? फिफ्टी थाउजेंड। तो वो क्या पूरा का पूरा पैसा अपने पास से बैंक को दे देगी फिफ्टी थाउजेंड? नहीं, पचास हजार देना है तो पचास हजार क्या Janvi will pay to bank directly? नहीं, तो और कौन देगा? कुछ पैसा साकेत को भी देना पड़ेगा। कितना रुपया देना पड़ेगा साकेत को? साकेत will pay तीन महीना बाद और पच्चीस हजार, पच्चीस हजार। तो जानवी इसमें अपना प्लस पच्चीस हजार करके पचास हजार बैंक को पे कर देगी। अरेंजमेंट समझ में आया? तीन महीना के लिए दोनों को पैसा का जरूरत था। कितना रुपया का जरूरत था? चौबीस पांच सौ, चौबीस पांच सौ। और तीन महीना बाद वो लोग अपना अपना चौबीस पांच सौ, चौबीस पांच सौ प्लस इंटरेस्ट पांच सौ, पांच सौ, पच्चीस पच्चीस हजार पे कर देगा बैंक को। This is an accommodation bill. यहां पे एक खास बात सर, अलग क्या हुआ? नॉर्मली आप लोग जितना भी अभी तक बिल्स ऑफ एक्सचेंज का कॉन्सेप्ट अपने पढ़ते हैं वो है परचेज या सेल का ट्रांजैक्शन होता है। गुड्स बेचे, पैसा चाहिए तो वो पैसा अभी नहीं दे रहा, तीन महीना बाद पैसा देगा, तो हम तेरे को बिल ड्रॉ कर रहे हैं, तुम एक्सेप्ट कर, और तीन महीना बाद पैसा दे देगा। यहां पे कोई परचेज ऑफ गुड्स या सेल ऑफ गुड्स हुआ ही नहीं, जस्ट दोनों को फाइनेंस का जरूरत था। It is a mechanism through which financing हो रहा है। बात समझ में आ रहा है? खाली फाइनेंसिंग का एक तरीका है,
लोन से क्या अलग है सर?
लोन जैसा ही है बिल्कुल। बैंक से एक तरह से, बैंक से एक तरह से फोर्टी नाइन थाउजेंड ले लिया और तीन महीना बाद पचास हजार, आई मीन एक हजार ऐड करके लौटा दिया इंटरेस्ट के साथ हजार रुपया। जो जितना जितना पैसा शेयर करेगा वो उतना उतना interest, that is discounting charges bear करेगा, राइट। जो जितना पैसा, अभी यहां पर मेरे एग्जांपल में आधा आधा ये लोग बांटा, चौबीस पांच सौ ये खुद रख लिया और चौबीस पांच सौ ट्रांसफर कर दिया फ्रेंड को, करेक्ट। ऐसा भी तो हो सकता था ये बीस हजार रखा और तीस हजार ट्रांसफर कर दिया। तो डिस्काउंटिंग चार्जेस जो हजार रुपया है, Saket will bear only two by five. बीस हजार रख लिया और तीस हजार, आई मीन फोर्टी नाइन थाउजेंड का टू फिफ्थ रख लिया, फोर्टी नाइन थाउजेंड का टू फिफ्थ रख लिया और थ्री फिफ्थ ट्रांसफर कर दिया, तो डिस्काउंटिंग चार्जेस भी तो उसी रेशियो में बियर करना चाहिए, चार सौ और छह सौ, टोटल हजार रुपया का डिस्काउंटिंग चार्जेस चार सौ और छह सौ। बात समझ में आ रहा है? चार सौ छह सौ, क्योंकि ये टू फिफ्थ पैसा यूज कर रहा है। सर कैलकुलेटर यूज करिए, forty nine thousand divide by five into two, Saket अपने पास रिटेन किया खाली उन्नीस हजार छह सौ, राइट, उन्नीस हजार छह सौ ही रिटेन किया और कितना ट्रांसफर कर दिया, forty nine thousand into three divide by five, twenty nine four hundred transfer कर दिया।
बात समझ में आ रहा है? ऐसा हो सकता है। तो इसका मतलब डिस्काउंटिंग चार्जेस भी तो फिर हजार रुपया में से ये टू बाई फाइव ही बियर करेगा, चार सौ, और डिस्काउंटिंग चार्जेस बाकी का थ्री बाई फाइव किसको बियर करना पड़ेगा? सिक्स हंड्रेड बियर करना पड़ेगा जानवी को। बात सिंपल है, एकदम क्लियर है। अच्छा हाँ बोल।
इसमें लेकिन सारा लायबिलिटी तो जानवी का ही आ जाता है।
हाँ
साकेत अगर पैसा दिया नहीं तब
नहीं वो मान दिया
वेरी गुड। क्वेश्चन ये है कि सर यहां पे लेकिन आप एक बात समझिए, दोस्ती है ठीक है, लेकिन यहां पे जानवी is relying on Saket कि वो तीन महीना बाद पच्चीस हजार देगा। बाई चांस मान लीजिए ये नहीं दिया तो, ये नहीं दिया तो जानवी को तो पूरा का पूरा पचास हजार बैंक को पे करना ही करना है। बैंक थोड़ी मानेगा, बैंक थोड़ी ये बात सुनेगा कि फ्रेंड था, अकोमोडेशन बिल था, पच्चीस हजार तो उसको देना था। बैंक नहीं सुनेगा ये सब। बैंक तो पूरा पचास हजार रिकवर करके रहेगा, रादर वो पूछेगा भी नहीं, बैंक से पैसा काट लेगा पचास हजार रुपया। बोलो।
बिल्स में तो पर वो लोग जब नहीं देता है पैसा तो साकेत से लेता है,
हाँ
ड्रॉअर से काट लेगा।
ड्रॉअर से लेता है।
अगर जानवी डिफॉल्ट करेगी तो फिर ड्रॉअर।
एक मिनट, एक मिनट, यहां पे साकेत को देना है, साकेत को, साकेत के लिए साकेत बिल डिस्काउंट कराया। If Saket is not able to pay, if, if, uh, bills payable किसके लिए? जानवी के लिए। अगर जानवी नहीं देती है तब फिर साकेत के पास आएगा, करेक्ट। अगर if Janvi doesn't pay fifty thousand then फिर साकेत के अकाउंट से पैसा काट लेगा, करेक्ट है, राइट। अगेन अब फिर ऐसे केस में क्या होगा, अगर मान लो साकेत को पूरा पचास हजार पे करना पड़ गया तो उसको फिर जानवी से लेना पड़ेगा पच्चीस हजार, राइट। ऐसा सिचुएशन हो सकता है। मतलब बिल डिसऑनर का केस यहां पर सम जितना भी सम बनेगा उसमें बिल डिसऑनर होगा, और बिल डिसऑनर में क्या होगा सम के साथ अपने समझते हैं, राइट।
लाइब्रेरी दोनों का ही है।
लायबिलिटी दोनों का है बिल्कुल, और बिल डिसऑनर होगा। बिल डिसऑनर होने से क्या होगा, बैड डेट वगैरह होगा, बैड डेट का चक्कर आएगा, ठीक है, आएगा बिल्कुल, बैड डेट का चक्कर यहां पर बनेगा। पहले एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट समझो, ठीक है। बिल डिसऑनर वाला बात हम इधर लाएंगे, उसी में तो मसाला आएगा, अदरवाइज तो सम में कुछ दम ही नहीं रहेगा। फिर से एक बात बता रहे हैं, दो फ्रेंड मिलकर के एक जन बिल ड्रॉ किया दूसरे को, दूसरा वाला बिल एक्सेप्ट किया, जिसके हाथ में बिल्स रिसीवेबल है वो डिस्काउंट कराया बैंक से, उसके पास पैसा आ गया, पैसा आपस में शेयर कर लिया, डिस्काउंटिंग चार्जेस भी आपस में शेयर कर लिया। जब ड्यू डेट आया तो जो जितना पैसा यूज किया वो उतना दे दिया, और जिसके हाथ में बिल्स पेबल है वो बैंक को पे कर दिया। बट जिसको पे करना था, मान लो साकेत को पे करना था to Janvi, but she doesn't pay, Saket doesn't pay, तो ऐसे केस में जानवी विल पे पूरा fifty thousand and she will try to recover from Saket. How she will recover? She may raise another bill, एक और Janvi can draw another bill to Saket. इस बार Saket will accept the bill, अभी Janvi will draw the bill, Saket will accept the bill. Now bill receivable is in the hands of Janvi, she will get the bill discounted from bank. अब उसके पास पैसा आ गया, उस पैसा से जो बिल्स पेएबल पे करना है पेमेंट हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा। तो इस तरह से कहानी चलेगा और उसके बाद होगा बिल डिसऑनर। ठीक है, इसको पूरा एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। अकोमोडेशन बिल का हम लोग को बेसिक मीनिंग समझ में आ चुका है। ठीक है, एक एग्जांपल के साथ बोल।
बैंक का नजरों में पहला लायबिलिटी जानवी का जाएगा।
बैंक के नजरों में, बैंक के नजरों में पहला लायबिलिटी जानवी का है, करेक्ट। तो if, if Janvi is able to pay she will pay, otherwise इसमें भी एक और तरीका है, अगर जानवी भी मान लो जानवी नहीं मानती है कि नहीं हम क्यों पे करें, से फॉर एग्जांपल, तो दोनों जन आपस में यह बात कर सकता है, चल अपने को थोड़ा सा और टाइम चाहिए ना, चल इस बार ऐसा करते हैं, इस बार हम बिल ड्रॉ करते हैं, तुम बिल एक्सेप्ट कर ले, तो वापस से बैंक में हाथ में पैसा आ जाएगा, तो उससे पुराना वाला बिल का पेमेंट कर देंगे और तीन महीना का टाइम मिल गया, राइट। ओके, तो इस कॉन्सेप्ट के बेस पर अपने कर रहे हैं पहला question, question number one. Question number one आराम से रीड करोगे साथ में। For mutual benefit Mister A and Mister B on first April 21, Mister Drew, Mister A drew a 4 months bill on Mister B for 6000। Mutual benefit के लिए मिस्टर ए ने मिस्टर बी को 6000 रुपए का बिल ड्रॉ किया। Mister B return the bill after acceptance on the same date. Mister B ने बिल एक्सेप्ट कर लिया और सेम डे रिटर्न कर दिया। बोलो किसके लिए बिल्स रिसीवेबल है? और मिस्टर बी के लिए हो गया bills payable. Mister A discounted the bill from his banker at the rate 5% per annum. तो बोलो डिस्काउंटिंग चार्जेस कितना कटा? कैलकुलेट करके बताओ कितना, कैलकुलेट करके जल्दी से बताओ डिस्काउंटिंग चार्जेस कितना कटा।
बारह बारह चार
इंटरेस्ट का कैलकुलेशन तुम लोग कैसे टाइम फैक्टर को बिना लिए करते हो, समझ में नहीं आता है। 6000 रुपया का 5% होता है 300, बट सर 4 महीना का ही तो बिल है, इंटू 4 डिवाइड बाई 12, 100 रुपया डिस्काउंटिंग चार्जेस 100 रुपया। तो इसका मतलब बैंक कितना पे करेगा, 100 रुपया काट के 5900 पे कर देगा, किसको? मिस्टर ए को। एंड मिस्टर ए फिर क्या करता है, रेमिट कर देता है 50% of the proceed to mister B. Him, him यहां पर बी है, 50% का मतलब 5900 का 50% 2950, दोनों आपस में 2950 शेयर कर लेता है। 100 रुपया का जो डिस्काउंटिंग चार्जेस है वो भी 50-50 रुपया बुक करेगा, क्योंकि वो लोग शेयर कितना कर रहा है, 50%। ठीक है। On due date mister A failed to send the amount due.
And therefore mister B draws a bill for 10,500। तो जब ड्यू डेट आया, बिल्स पेबल किसके लिए है? बी के लिए। बी के लिए तो बिल्स पेबल है, तो बी को तो पे करना पड़ेगा 6,000। B will have to pay 6,000 to bank, but उसमें से उसको 3,000 रुपया चाहिए ना मिस्टर ए से, 3,000 चाहिए तो 50%, वो 3,000 दिया ही नहीं। तो बी क्या बोला कि चल कोई बात नहीं, अब हम बिल रेस करते हैं तेरे को 10,500 का, तुम बिल एक्सेप्ट कर, तो उससे अपने 6,000 तो एक तो पे कर देंगे, बाकी और अपने पास थोड़ा सा पैसा आएगा वो वापस से शेयर कर लेंगे। बात समझ में आ रहा है?
सर पर उस डेट पे तो बैंक को तो पेमेंट करना ही होगा, वो कौन करेगा?
हाँ हाँ, बैंक को पे करना पड़ेगा, वो बी पे कर देगा। अरे बी, बी बिल ड्रॉ किया ना 10,500 का, ए ने एक्सेप्ट किया तो वो वाला बिल डिस्काउंट कराएगा, तो उस वापिस से 10,500 हाथ में आ गया कि नहीं आ गया?
भी अपने पास
बी के हाथ में 10,500 आ गया कि नहीं आ गया? आ गया ना, तो 10,500 में से 6,000 पहले पे कर देगा और 4,500 वापिस से शेयर कर लेगा। बात समझ में आ रहा है? Which is duly accepted by mister A. 10,500 का बिल इस बार बी ने ड्रॉ किया और किसने एक्सेप्ट किया? मिस्टर ए ने। Mister B discounted the bill for 9,900। 10,500 का बिल को डिस्काउंट कराया 9,900 में, मतलब डिस्काउंटिंग चार्जेस कितना? 600 रुपया। फिर बोल रहा है and sent rupees 1950 to mister A. बोलो इस बार जो दूसरा वाला बिल है कितना रुपया का बिल है दूसरा वाला?
दस हजार पाँच सौ।
10,500। 10,500 में ए और बी में कितना कितना शेयर हो रहा है? ए कितना उसमें से यूज कर रहा है और बी कितना यूज कर रहा है?
ये उन्नीस सौ पचास और ये सात हजार नौ सौ।
ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस पूरे क्वेश्चन का। हम तुम लोग को ना एक बार ये वाला एग्जांपल वापस से टाइमलाइन के थ्रू बताते हैं, हड़बड़ाना मत, आराम से take your time and understand the concept. First April 21, 4 महीना बोलो तो कब एंड होगा? अप्रैल मई जून जुलाई, 31 जुलाई। ठीक है, इसमें प्लस 3 ग्रेस डेज भी जोड़ सकते हैं, बट एक बार हम चीजों को सिंपल रख रहे हैं, यहां पे ग्रेस डेज का कैलकुलेशन वगैरह से रिलेटेड कोई अपने को जरूरत नहीं पड़ेगा, इसलिए हम ग्रेस डेज को इग्नोर कर रहे हैं। ठीक है, तो अप्रैल मई जून जुलाई हम मान रहे हैं 31 जुलाई, 31 जुलाई, एक मिनट, फर्स्ट अप्रैल 21 था, हाँ 31 जुलाई 21 को पहला बिल का ड्यू डेट आ जाता है। फिर वापिस से 10,500 का कितने महीने का bill, and therefore B draws a bill for कितना महीना का इसमें दिया हुआ नहीं है, यहां पे दूसरा बिल शुरू हो जाता है। ओके, पहला वाला बिल ए ने बी को ड्रॉ किया, कितने का? 6000 रुपए का। डिस्काउंटिंग चार्जेस कट गया 100 रुपया और 5900 आया, which A and B shared 2950, 2950, which is 50% and 50%, correct है? यहां पे जाकर के बिल डिसऑनर हो गया, ए को पे करना चाहिए था बी को, बिल डिसऑनर नहीं हुआ, बेसिकली बिल का पेमेंट हुआ, बी ने बिल का पेमेंट किया बैंक को, बट ए को देना था बी को 3000 रुपया। कितना देना था? 3000 रुपया ना, क्योंकि 50% यूज किया है। अरे बाबा 5900 जो बैंक से मिला वो उसमें यूज किया खाली 2950, लेकिन 50 रुपया इंटरेस्ट भी तो जोड़ के 3000 रुपया देगा ना बी को, तो 3000 रुपया देना था वो नहीं दिया, करेक्ट? 3000 रुपया देना था नहीं दिया। अब यहां पर आकर के बी ने ए को ड्रॉ किया, कितने का बिल? 10500, ठीक है। 10500 में 600 रुपया का डिस्काउंटिंग चार्जेस काट के बैंक ने पे किया, बोलो कितना? 9900। अभी यहां पे रुक जाना, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस 9900 में you, if you are saying and if you are thinking, इस 9900 में ए को तो खाली 1950 मिला, आप ऐसा सोच रहे हो तो आप गलत सोच रहे हो। अगर ऐसा सोच रहे हो तो ए को खाली 1950 नहीं मिला, ध्यान से समझना। इस 9900 में बैंक को पे करना पड़ा कितना? 6000 रुपया। 6000 रुपया पे करना पड़ा, तो, तो इसका मतलब हम फिर से ए और बी का ऐसे डिवाइड कर रहे हैं। ए को जो 3000 देना था वो नहीं दिया, एक तो वो, वो वही यूज किया, ए वाज सपोज टू पे ना 3000, वो नहीं पे किया तो वो भी तो उसको मिला, और प्लस उसको 1950 और मिला, तो 4950। अब बचा हुआ 9900 में से 4950 बी ने यूज किया, फिर से 50-50 हुआ है, कैन you see? मत बोलना खाली 1950, ये 50-50 सेकंड वाला बिल का भी शेयरिंग 50-50 हुआ है। बस ये समझना सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस क्वेश्चन में। आराम से टेक your time, बिना हड़बड़ाए क्वेश्चन का लैंग्वेज को फिर से रीड करो और ये 50-50 वाला बात खाली समझो। हम रिपीट कर रहे हैं, सेकंड वाला बिल कितने का है? 10,500 का। 10,500 बैंक से डिस्काउंट कराने के बाद मिला 9,900, तो बी के पास अभी पैसा कितना है? 9,900। बट इस 9,900 में से तो 6,000 उसको पे कर देना तुरंत बैंक को। अरे इसमें से तो तुरंत 6,000 पे कर देना बैंक को, तो बचेगा कितना? 3,900। अब तुम ऐसे देखो, इस 3,900 में से 1950 ये ले लिया, तो आधा ले लिया ना। तो इसको एक तो आइडियली 3000 देना चाहिए था। A was supposed to pay 3000 against the first bill to, uh, to B, और वो तो दिया नहीं, वो, वो तो पे किया नहीं। तो एक तो वो अपने मानेंगे कि वो यूज कर रहा है, 3000 रुपया वो यूज कर रहा है, आउट ऑफ दिस 9900 वो यूज कर लिया 3000, प्लस उसको 1950 मिला, तो इसका मतलब टोटल आउट ऑफ 9900 4950 वो यूज कर लिया। And B is also using 4950। B के पास भी पैसा नहीं है, तो बी क्या कर रहा है, वो बोला चल मेरे को भी पैसा मिल जाएगा, 9900 जो आएगा उसमें से 6000 तो पे कर देंगे, तो 3900 बचेगा, 3900 को भी अपने फिर 1950 1950 बांट लेंगे। बात समझ में आ रहा है? अब जब वापिस से ड्यू डेट आएगा तो ड्यू डेट में कितना पे करना है बैंक को? 10,500 पे करना है। 10,500 इस बार बिल्स पेबल किसका है? ए का इस बार बिल्स पेबल है, तो पूरा वो पे कर देगा। अच्छा, उसमें से कुछ एक्सपेक्ट कर रहा है बी से मिलेगा, कितना? आधा, 5250। सर लेकिन वो यूज तो 4950 ही किया, बाकी 600 में से 300 रुपया इंटरेस्ट, 600 में से 300 रुपया डिस्काउंटिंग चार्जेस, 4950 प्लस इसका 50% 300, 5250 बी इस बार पे करेगा ए को, और A will pay to bank पूरा 10,500। 5250 जो बी से मिलेगा वो, और प्लस खुद का 5250 और 10,500 पे कर देगा बैंक को। पक्का स्टोरी कनेक्ट हो रहा है, बन रहा है स्टोरी, ठीक है। फिर से क्वेश्चन का ये वाला लाइन हम लोग रीड करेंगे। On due date Mister A failed to send the amount due, 3000 रुपया देना था, नहीं दिया, and therefore Mister B draws a bill for 10,500 which is duly accepted by Mister A. Mister B discounted the bill for 9,900 and sent 1950 to Mister A. Before the bill is due for payment, bill due for payment होने के पहले Mister A became insolvent. Mister A हो गया अब इंसॉल्वेंट, तो उसको जो 10,500 पे करना है बैंक को, वो तो पे नहीं कर पाएगा। अब ये 10,500 किसको पे करना पड़ेगा? जिसने बैंक से बिल डिस्काउंट कराया, जिसने बैंक से बिल डिस्काउंट कराया। इस बार ये 10,500 वाला बिल कौन डिस्काउंट कराया था? बी। तो बी को पे करना पड़ेगा पूरा 10,500। सर फिर लेकिन ए से जो मिलना है 5250 वो, वो अब मिले नहीं मिले वो ये लोग का मैटर है, ए और बी का, उससे बैंक को कोई मतलब नहीं है। Later 30% was received from his estate. Mister A का जो टोटल ड्यू था 5250, उसमें से 30% रिकवर हो पाया, बाकी का बैड डेट हो गया। Pass necessary general entries in the books of A. अपने को सिर्फ ए का बुक्स का एंट्री पूछा है, इस सम में ना खाली ए के बुक्स का एंट्री पे फोकस करो। सर क्यों, बी का भी तो बुक्स का एंट्री हम लोग को सीखना है, वो सेकंड क्वेश्चन में सीख लेंगे।
राइट। एक बार ये वाला सम खाली ए के बुक्स में अपने फोकस करेंगे, एंट्री लिखना स्टार्ट करो, बोलो।
क्वेश्चन में थर्टी परसेंट लिखा है, thirty percent of the total bill payable या फिर thirty percent of the
30% ऑफ हिज एस्टेट बोला ना, 30% वाज रिसीव्ड फ्रॉम हिज एस्टेट। इसका मतलब क्या होता है कि ए का टोटल जितना लायबिलिटी है वो उसका 30% ही पे कर पाएगा। तो ए का लायबिलिटी तो 5250 का है, ए का लायबिलिटी तो 5250 का ही है ना, बाकी 5250 तो बी को पे करना था। तो ए अपना 5250 का लायबिलिटी में से 30% पे कर पाएगा, 70% डूब जाएगा, करेक्ट। तो अपने को क्वेश्चन में जर्नल एंट्रीज पूछा है, अपने प्रॉपर फॉर्मेट बना देंगे, journal entries in the books of date wise entry होगा,
एग्जाम में अगर हाथ से लाइन टानेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है ना?
कोई नहीं, नहीं एकदम दिक्कत नहीं है, तुम हाथ से ही कटाने का, पैसे कैसे क्या, हाँ हाँ फ्री हैंड से
मतलब बिना फ्री हैंड से। पेंसिल नहीं।
नरेशन इसमें भी देना पड़ता है।
नरेशन देना पड़ता है। Date, particulars, LF, debit amount, credit amount, format ready है। अब हम लोग जब जर्नल एंट्रीज पास करेंगे ना तो प्रॉपर डेट्स में एंट्री पास करेंगे, इसमें ग्रेस डेज को भी अकाउंट फॉर करेंगे। ड्यू डेट का मतलब इंक्लूडिंग ग्रेस डेज, ठीक है। तो पहला एंट्री फर्स्ट अप्रैल 21 को, खाली ए के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, बी को पिक्चर में लाओ ही मत, खाली ए के नजरिए से सोचो। ए सबसे पहले क्या कर रहा है, बिल ड्रॉ कर रहा है और वो एक्सेप्ट होकर के मिल जा रहा है बी से। Bills receivable account debit to B's account, 6000 रुपए का क्या,
हाँ।
being bill drawn for mutual benefit, या फिर being mutual, being accommodation bill drawn, being bills drawn भी चल जाएगा।
Being bills drawn.
नेक्स्ट एंट्री उसी दिन बैंक से डिस्काउंट करा लिया, Bank account debit, discounting charges account debit to bills receivable account. Bills receivable account को अभी हम शॉर्ट में बीआर लिख रहे हैं। डिस्काउंट, ये बिल्स रिसीवेबल तो सर 6000 का था जो गया, डिस्काउंटिंग चार्जेस का अमाउंट जरा बता दो कैसे कैलकुलेट होगा। 6000 into five by hundred into four by twelve, क्योंकि 4 महीने का बिल है तो ये 100 रुपया आ रहा है, तो ये 5900 आ रहा है। बिंग बिल डिस्काउंटेड डन है, कंफर्टेबल चल रहा है पक्का। नेक्स्ट एंट्री बताओ किस दिन होगा, डेट बोलो। उसी दिन होगा, उस दिन पहले। अरे आधा पैसा ट्रांसफर नहीं करेगा क्या बी को?
बट सर ये सब हम लोग इस कंपनी में क्यों आ रहा है लाइक
क्या मतलब?
मतलब ना गुड्स का लेना देना हो रहा है।
गुड्स का खरीदना बेचना सर कुछ नहीं हो रहा है कंपनी में, ये क्यों हो रहा है? ये तो आपस में फ्रेंड लोग का ट्रांजेक्शन है, फ्रेंड लोग बिजनेस फ्रेंड्स, दो एंटिटी आपस में मिलके, एयरटेल और रिलायंस जियो। ये हम गलत एग्जांपल दे दिए, वो लोग दोस्त नहीं है, बट जहाँ ऐसे मान लो दोस्त है, राइट, दोस्त है,
सर तब तो फिर ये एक तरीके का फंड रेज ही तो हो गया।
एकदम एकदम फंड रेजिंग ही है ये।
सर तो कोई लोन क्यों नहीं लेता इसके लिए एक बंदा? इंटरेस्ट तो बेसी लगेगा उस पे।
इसमें भी पूरा पेपर वर्क हो रहा है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है। बेसिकली एक तरह का फाइनेंसिंग अरेंजमेंट है। प्रैक्टिकली सर एग्जिस्ट करता है क्या? The answer is no. Practically आजकल इस तरह से होता है क्या? नहीं, बट इसमें सम अच्छा बनता है तो अपने पढ़ते हैं, ठीक है। बीज अकाउंट डेबिट, बोलो बीज अकाउंट डेबिट कितना करें?
Two nine five
पहले बता, टू बैंक होगा क्या?
हाँ
टू बैंक कितना होगा? 5900 का आधा,
Nine five zero.
हाँ
2950। ये डिस्काउंटिंग चार्जेस जो अभी ए ने अपने बुक्स में बुक किया है 100 रुपया, ये पूरा 100 रुपया उसी का खर्चा है। ये अपने बुक्स में पूरा 100 रुपया खर्चा रहने देगा नहीं, नहीं ना। अरे बाबा जब पैसा आधा भेज दिया तो खर्चा भी अपने बुक से आधा हटाएगा। ये खर्चा भी किसको ट्रांसफर करेगा? बी को।
डिस्काउंटिंग चार्जेस, ये भी 100 का आधा मतलब 50%, 50। तो इसका मतलब बी को देखो टोटल ड्यू कर दिया 3000, और ये सही भी है, सही भी है 3000 ड्यू करना, क्योंकि अभी इसके पास देखो ध्यान से समझना, बैंक से बिल डिस्काउंट कराया हुआ है 6000 का, तो बैंक को तो अल्टीमेटली 6000 मिलना चाहिए, उसमें से 3000 बी को पे करना है और 3000 उसको पे करना है। पैसा कितना कितना यूज हुआ उससे क्या मतलब है, उसमें तो डिस्काउंटिंग चार्जेस का भी तो कंपोनेंट है। बात समझ में आ रहा है? Okay, next entry on which date?
Due date
Next entry सीधा ड्यू डेट में बात होगा। बोलो ड्यू डेट क्या है?
तीन अगस्त।
फर्स्ट अप्रैल से 4 महीना, first May, June, July, August, first August, 3 grace days, fourth August. अच्छा हाँ, इसका नरेशन भी तो बोलो। Being 50% proceeds transfer to B, और फिर नेक्स्ट एंट्री है फोर्थ अगस्त 21 को, फोर्थ अगस्त 21 को, फोर्थ अगस्त 21 को mister A was suppose to pay to B. B के लिए बिल्स पेबल है, बी तो पे करेगा, ए को भी तो 3000 देना चाहिए था ना। तुम देख लो अब, अभी तुम एट this point अगर सारा प्लस माइनस करके देखोगे ना तो तुमको समझ में आएगा कि A has a liability of 3000 towards B. कैसे सर? देखो पहले यहां पे बी को 6000 क्रेडिट किया और फिर देखो बी को यहां पर डेबिट किया 3000, तो इसका मतलब बी का 3000 रुपए का क्रेडिट बैलेंस है, that is a liability which was suppose to be paid, which was suppose to be paid, but A never paid. Instead what A did, वो बी को बोला कि तुम अब ऐसा कर कि तुम अब बिल रेज कर मेरे को और हम बिल एक्सेप्ट कर लेते हैं, करेक्ट? तो अब इसके लिए बिल्स पेबल बन जाएगा। ये बोलेगा बीज अकाउंट डेबिट, हिसाब से आइडियली क्या करना चाहिए था, बीज अकाउंट डेबिट 3000 टू बैंक 3000 कर देता, मैटर क्लोज हो जाता। बट वो इस तरह से डेबिट नहीं करके क्या कर रहा है, और घुमा रहा अभी बैंक को। पहले बिल्स पेबल, इस बार बिल्स पेबल अकाउंट है ये, कितना बोलो तो
दस हज़ार पाँच सौ।
10,500, 10,500 का लायबिलिटी आ गया।
सर इसका डिसऑनर का एंट्री बनेगा।
डिसऑनर हुआ ही नहीं है बिल। अब एक मिनट जाओ, ये इंपॉर्टेंट डिस्कशन है यहां पर। सर एट दिस पॉइंट पहले तो फोर्थ अगस्त को बिल नंबर 1 का पेमेंट होना चाहिए था, बिल नंबर 1 का पेमेंट होना चाहिए था, बिल नंबर 1 का पेमेंट होगा। बिल नंबर 1 किसके लिए बिल्स पेबल है? बिल नंबर 1 बिल्स पेबल किसके लिए है? बी के लिए बिल्स पेबल है। बी विल पे 6000 टू बैंक, वो बी के बुक्स में उसका अकाउंटिंग एंट्री आएगा।
इसके ठीक बाद वाले सम में ही हम लोग देखेंगे बी इसका क्या अकाउंटिंग करता है। पहले एक बार इसका बुक्स क्लोज करते हैं, इसका बुक्स एक बार समझ लेते हैं। बी will pay, but B पता है कैसे पे करेगा? पहले ए बिल एक्सेप्ट करेगा। देखो ए ने यहां पर बिल एक्सेप्ट किया, बी के पास बिल रिसीवेबल है और ए के लिए बिल्स पेबल है। बी के लिए अभी ये 10,500 का बिल, बी के लिए बिल्स रिसीवेबल है, बी पहले बैंक से डिस्काउंट करवाएगा। 10,500 का बिल डिस्काउंट कराने से उसके पास 9,900 पहले आ जाएगा और फिर उस 9,900 में से वो 6,000 पहले बैंक को पे कर देगा, 3,900 जो बच जाएगा उसमें से 1950 ए को दे देगा। बात समझ में आ रहा है? बट ये जो चीज हुआ ये तो सारा बी के बुक्स में हो रहा है, इसका अकाउंटिंग एंट्री अपने नहीं पास कर पाएंगे। अपने किसका बुक्स अभी यहां पर एंट्री किसका पास करेंगे? पहले तो बीइंग बिल एक्सेप्टेड, और फिर इसी दिन उसको जो पैसा मिला, बैंक में पैसा आया ना फोर्थ अगस्त 21 को ही, बैंक अकाउंट डेबिट 1950 क्या। अब ये है सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, डिस्काउंटिंग चार्जेस डेबिट। ये बता दो पहले कितना होगा। देखो इसका कैलकुलेशन ऐसे करना पड़ेगा सर, एक तो पुराना वाला 3000 रुपया जो इसको देना था वो नहीं दिया, प्लस 1950 इसको और मिल गया, राइट। वो टोटल कितना पैसा यूज कर रहा है?
Four nine
4950 out of total amount, total proceeds of 9900, out of total proceeds of 9900, और टोटल डिस्काउंटिंग चार्जेस इज 600। देखो डिस्काउंटिंग चार्जेस टोटल 600 लगा है, बोलो यस और नो। 10,500 का 9,900 ही मिला, बी को मिला, तो 600 रुपया का जो डिस्काउंटिंग चार्जेस है उसमें ए का शेयर कितना? टोटल इतना पैसा में से इतना ए यूज किया। बात समझो प्लीज, कैलकुलेशन इजी है एकदम। सर टोटल 9,900 रुपया जो आया उसमें से ए यूज कर रहा है 4950, 9,900 में से 4,950 यूज कर रहा है, तो 50% यूज कर रहा है, इसलिए 600 का 50% उसको पे करना पड़ेगा। ये ब्रैकेट में जो कैलकुलेशन है ये इस पूरे सम का one of the important part है, और एक और इंपॉर्टेंट पार्ट थोड़ा बाद में आएगा। दो, दो जगह ध्यान रखना, दो जगह गलती होने का चांसेस होता है, एक यहां पर और एक दूसरा भी आएगा।
पर ये करने से हम लोग का तो ए का नहीं, अच्छा ओके सॉरी, ए, ए का बुक्स ही बना रहे
हाँ बोलो बोलो। हम्म, तो ए अपने बुक्स में अभी ये 2000 कितना 300 रुपए का बुक करेगा खर्चा, और यहां पे टू बीज अकाउंट 2250 क्या, Being 50% of new bill receive from B. इसको 50% ही बोलेंगे ना, क्योंकि एक तो 3000 तो उसको देना था, वो नहीं दिया तो वो मिलने जैसा ही है, और 1950 मिल गया तो टोटल 50% मिल गया। 50% इसीलिए बोल रही है, 50% का कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बोलो, अब, अब यहां पे क्या होगा, अब सर वापस से ड्यू डेट आएगा। इसमें कितने महीने का बिल है बोला है क्या क्वेश्चन में, दूसरा वाला bill which is duly accepted by A, Mister B discounted the bill and sent 1950 to A before the bill is due for payment, A became insolvent. अब before the bill became due, ये कोई डेट अपने को दिया ही नहीं, अपने भी डेट इग्नोर करेंगे, डेट दिया ही नहीं, क्या करें। ये, ये बोल देता सिर्फ कि 3 महीना का बिल है, तो अपने 4 अगस्त से 3 महीना जोड़ के और प्लस 3 ग्रेस डेज जोड़ के वहां तक पहुंच जाते, बट ये 3 महीना का, 2 महीना का, कितने महीने का बिल है ये भी नहीं बताया, तो हम लोग डेट तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, इसलिए हम लोग डेट को अभी नेक्स्ट वाले एंट्री में इग्नोर कर रहे हैं। तो अब बताओ एंट्री अमाउंट, नेक्स्ट एंट्री क्या होगा, बिल डिसऑनर हो गया। सर ये वाला बिल मिस्टर ए के लिए बिल्स पेबल है 10,500 का, अब वो पे नहीं कर रहा तो ये बिल डिसऑनर हुआ, तो bills payable account debit to B's account, क्या करेक्ट है ना? बिल्स पेबल का पेमेंट करना था, नहीं पे किया, 10,500। इस बार मिस्टर ए ने बिल डिसऑनर कर दिया, बीइंग बिल ओके। अब ये बिल डिसऑनर हो गया, बी ने तो डिस्काउंट कराया था, बी को तो पे करना ही पड़ा होगा। Now A is liable to pay to B. Now A, अब बिल्स पेबल का पेमेंट कुछ नहीं करना है, बिल्स पेबल तो खत्म हो गया चलो, बट बी को तो पे करना है। Now A is liable to pay to B और उसका 30% दे देगा, बाकी 70% नहीं दे पाएगा, वो डेफिशिएंसी अकाउंट में क्लोज हो जाएगा। मेरा क्वेश्चन अभी एट this point यहां पर है कि इस एंट्री के बाद तक how much is the amount payable by A to B?
One five seven five Five seven five
पहले बोलो यहाँ पे पेबल कितना है। At, at this stage how much is payable by A to B. तुम एकदम प्लस माइनस करके नॉर्मल बैलेंस कैलकुलेट कर लो, 5250 आएगा, 5250 आएगा ना, आ रहा है, चेक करो देखो कैसे।
five
Sir B is a liability यहां पर 6000 रुपए का, तो अपने जो प्लस बैलेंस है वो लायबिलिटी का बैलेंस है, तो 6000, ठीक है। फिर उसके बाद प्लस, अ, यहां पे डेबिट हो रहा है तो माइनस थ्री थाउजेंड, तो 3000 देना था, लेकिन अब देखो यहां पे बी वापस से डेबिट हो गया 10,500, तो प्लस 10,500 कि माइनस 10,500, माइनस 10,500, क्योंकि डे-, डेबिट को अपने माइनस कर रहे हैं, माइनस 10,500, ठीक है।
तीन
फिर प्लस 2250 और फिर प्लस 10,500, देख लो 5250 आ रहा है। ये हम लेजर बना के भी दिखा देंगे, जस्ट एक बार फोकस करना। सर 5250 पे करना है, वो एंट्री पास करेगा, B's account debit 5250, but bank से पेमेंट कर पाएगा ओनली 30%, 5250 का ओनली 30%, बाकी जो पे नहीं कर पाएगा, एक्चुअल में ये पता है बी के लिए बैड डेट है, एक खुद का अमाउंट को बैड डेट नहीं बोलता है, उसको नाम देता है डेफिशिएंसी अकाउंट। खुद को बैड डेट नहीं बोलता है, खुद को बैड थोड़ी ना बोलेगा, खुद को तो मजबूरी बोलेगा, उसको बोलता है डेफिशिएंसी। 70%, 1575, 3675 being 30% of due paid as A becomes insolvent. A का बुक्स का अकाउंटिंग कंप्लीट हो चुका है।
क्वेश्चन था ये इन डेफिशिएंसी अकाउंट का फिर आगे ट्रीटमेंट क्या करता है?
हाँ बोल। इनकम, बैड डेट नुकसान होता है ना, बी के लिए नुकसान है, ए के लिए इनकम है, ए के बुक्स में इनकम है।
हाँ। ओके, तो बस डेफिशिएंसी करके दिखा
हाँ, बैड डेट पीएल का डेबिट में आता है, डेफिशिएंसी पीएल का क्रेडिट में जाता है। लेकिन पता है ऐसे केस में जब भी डेफिशिएंसी आ रहा होता है ना, वो बेसिकली इंसॉल्वेंसी का केस होता है और वहां पे बुक्स क्लोज हो रहा होता है उसका, तो दिखने को दिखेगा डेफिशिएंसी, वो डेफिशिएंसी क्या होगा मालूम है?
ये बस एक बैलेंसिंग
जो वो लायबिलिटी नहीं चुका पा रहा है वो है। डेटर से पैसा मिलना है 10,000 रुपया, मिल रहा है खाली 4,000 रुपया, 6,000 नहीं मिल पा रहा है, तो तुम क्या बोलता है 6,000 का नुकसान हो गया, ठीक है, क्योंकि पैसा मिलना था नहीं मिला। डेफिशिएंसी पता है क्या होता है? 10,000 पे करना था, 4,000 पे कर दिए, 6,000 पे नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि डेफिशिएंसी है। तो जैसे बैड डेट नाम का नुकसान आता है पीएल के डेबिट में, डेफिशिएंसी नाम का वैसे तो पीएल में इनकम दिख रहा होता है, लेकिन वो बुक्स क्लोजर एक तरह से फर्म इंसॉल्वेंट हो चुका है, वैसा वाला सिचुएशन होता है।
एक बैलेंसिंग फिगर जैसा हुआ।
बात समझ में आ रहा है? हाँ, बैलेंसिंग फिगर है, जो नहीं पे कर पा रहे हैं, 30% ही पे कर पा रहे हैं, उसका टोटल लायबिलिटी का 70% डेफिशिएंसी में चला जाएगा क्योंकि इंसॉल्वेंट हो चुका है। बोलो।
हमेशा रेशियो सेम रहता है।
हमेशा 50-50 बिल्कुल भी नहीं,
हाँ। नेक्स्ट टाइम
बिल्कुल भी नहीं। इसके बाद वाला क्वेश्चन में प्रोबेबली शायद रेशियो चेंज हो जाएगा, 50-50 हमेशा थोड़ा ना रहेगा, 2/3 1/3 हो सकता है, 1/4 3/4 हो सकता है।
नहीं नहीं, हम दोनों का केस में बोल रहे हैं, जैसे जब ड्रॉ कर रहे तभी जो
नहीं नहीं हम समझ गया, गॉट द पॉइंट सर। जब पहली बार बिल ड्रॉ किए थे तो 50-50 था, दूसरी बार बिल ड्रॉ किए तो 1/3 2/3 हो गया, हो सकता है तुमको। इसीलिए तो ये वाला कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है परसेंटेज निकालने के लिए। पहला वाला परसेंटेज तो तुमको क्वेश्चन में देगा कि 50-50 कर रहे हैं लोग, दूसरा वाला परसेंटेज कभी भी देगा नहीं, तुमको ऐसे निकालना पड़ेगा। एंट्री कहां पे मिस्टेक होता है, पहला वाला ये वाला एंट्री, दूसरा ये वाला एंट्री, ये कंपैरेटिवली इजियर है, सबसे ज्यादा गलती इस जगह पर होता है। अगर ये तुम ठीक से कर लिए तो तुम परसेंटेज केयरफुली कैलकुलेट किए, करेक्टली कैलकुलेट किए, बाकी सम इजी है फिर।
ये जो लास्ट एंट्री है 5250, हम लोग डायरेक्ट 10,500 को डिवाइड बाय 2 करके या 10,500 का 50%
हाँ हाँ वैसी वैसी कर सकते हैं। और ये हम तुमको एक बार लेजर से भी दिखा देता है। In the books of A B's account देखो, खाली बीज अकाउंट अगर लेजर समझ जाओगे तो उससे बात और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। पहली बार कर रहे हैं इस तरह का कुछ तो तुम लोग को थोड़ा अजीब लग सकता है। अभी और तीन क्वेश्चन के जब प्रैक्टिस करेंगे तो तुम लोग एकदम कंफर्टेबल हो जाओगे, श्योर एकदम। ठीक है, देखो लेजर, पहले ये बिल ड्रॉ किया तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट हुआ और ये तो क्रेडिट हुआ ना बाई
बिल्स
बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। हम डेट्स को इग्नोर कर रहे हैं, सिर्फ लेजर दिखा रहे हैं। 6000 रुपए का बिल ड्रॉ किया, फिर इस बिल को डिस्काउंट कराया, डिस्काउंट करा के 50% इसको भेज दिया, तो टू बैंक, बैंक से तो पैसा 2950 ही गया, लेकिन डिस्काउंटिंग चार्जेस भी ट्रांसफर कर दिया 50 रुपया। ठीक है, फिर जब ड्यू डेट आया तो A was suppose to pay to B, but नहीं पे किया, रादर वो एक बिल एक्सेप्ट कर लिया, तो उसके लिए अब नेक्स्ट बिल्स पेबल हो गया कितना, 10,500।
दस हज़ार पाँच सौ।
इसमें से इसको पैसा मिल गया 1950, क्या
One nine five zero.
1950, और इसका डिस्काउंटिंग चार्जेस 300। ठीक है, अब वापस से जब ड्यू डेट आया तो इसको आइडियली मिलना चाहिए था 5250 बी से और 10,500 ये पे कर देता बैंक को, बट ये खुद ही इंसॉल्वेंट हो गया, ये खुद इंसॉल्वेंट हो गया। तो अब बैंक को ये तो कुछ भी पे किया नहीं, रादर बी हैड टू पे पूरा 10,500 टू बैंक। और ये क्या कर रहा है, इसका जो भी ड्यू अमाउंट, अब यहां पे एट दिस पॉइंट जब तुम ड्यू अमाउंट कैलकुलेट करोगे, बिल डिसऑनर का एंट्री खाली पास कर दो, बिल डिसऑनर का बिल्स पेबल था इसके बुक्स में ना, ये वाला बिल्स पेबल, ये डिसऑनर हो गया, डिसऑनर हो गया तो यहां पे बाई बिल्स पेबल आएगा ना, Bills payable account debit to B's account 10,500। अब एट दिस पॉइंट जब तुम लायबिलिटी कैलकुलेट करोगे तो 5,250 आएगा। अब ये 5,250 का लायबिलिटी को कैसे सेटल कर रहा है? बैंक से पे कर रहा है थोड़ा सा और बाकी डेफिशिएंसी हो गया। बैड डेट का उल्टा, deficiency is exactly bad debt का उल्टा। 1575
Three six seven.
3675 और ये मैच करा लो, मैच ऑब्वियसली हो जाएगा। टोटल बोलो कितना आ रहा है लेजर का?
One eight seven five zero.
18,
Seven five zero.
दोनों साइड मैच करा दिया तो 18750।
मेरा यार वही डाउट है, फाइव टू फाइव जीरो जो निकाला मैं ten thousand five hundred divide by two करके, ये हर केस में एप्लीकेबल रहेगा?
हाँ पूछना। हाँ
बाई टू नहीं, सपोज कि अगर फोर्टी फोर।
हाँ, मतलब अगर मान लो ए ने यूज किया होता 2/3 तो 10,500 इंटू टू बाई थ्री पक्का निकलता, क्योंकि ये तुम परसेंटेज यहां पे कैलकुलेट किया है, इधर ही परसेंटेज डिसाइड हो गया कि तुम कितना परसेंटेज पैसा यूज किया, ये उसके हिसाब से निकलेगा।
हम्म। ओके, ये हर केस में। हम्म।
क्लियर? Question number 2, T draws on J a bill exchange, bill of exchange for 1,80,000 on 1st April 22 for 3 months. ठीक है, J accepts the bill and send it to T, who gets it discounted from his banker for 170 to 800. कितना रुपया? 7,200 क्या? 7,200 डिस्काउंटिंग चार्जेस काट लिया bank. T immediately remits 57,600 to J, मतलब 172 800 में से 57,600 ट्रांसफर कर दिया J को। On the due date, T being unable to remit the amount due accepts a bill for 252 for 3 months, which is discounted by J from his banker for 24600. इस बार वापिस से वो नया बिल इशू किया, इस बार J ने बिल ड्रॉ किया और T ने एक्सेप्ट किया। वो कितने का बिल था? 252 का था, और फिर 252 का बिल डिस्काउंट कराया तो दो चालीस छह सौ साठ, टू फोर्टी सिक्स सिक्सटी आया बैंक से, बाकी डिस्काउंटिंग चार्जेस कट गया। यहीं से अब तुमको परसेंटेज निकालना पड़ेगा। J sends 40,442 T Before the maturity of the bill T becomes bankrupt, that is insolvent, and his estate paying 50 paisa in a rupee, मतलब 50%. Give the journal entries in the books of इस बार टी एंड जे दोनों की बुक्स में अकाउंटिंग करना है, ठीक है। चलो एकदम आराम से करते चलेंगे। यहां पे अपने एक काम करते हैं, थोड़ा सा स्पेस बचाने के लिए। एग्जाम में भी सर ऐसे कर सकते हैं क्या? नहीं, एग्जाम में ऐसे नहीं कर सकते हैं अभी जैसे हम करने वाले हैं। एग्जाम में आपको अलग-अलग से करना पड़ेगा। In the books of T पूरा अलग से, फिर उसके नीचे in the books of J पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स। हम दोनों का बुक्स ऑफ अकाउंट को हम साइड बाय साइड अकाउंटिंग दिखाना चाह रहे हैं, थोड़ा सा फास्ट करने के लिए, ठीक है। अपने अभी क्लास में साइड बाय साइड करेंगे और अब हम नरेशन इग्नोर करेंगे, ठीक है। नरेशन नहीं लिखेंगे और साइड बाय साइड करेंगे। ये बुक्स ऑफ क्या है? टी, बुक्स ऑफ जे। सबसे पहला ट्रांजैक्शन किस दिन हो रहा है? फर्स्ट अप्रैल 22 को हो रहा है। फर्स्ट अप्रैल 22 के दिन टी के पास आया बिल्स रिसीवेबल टू जे, कितना? 1,80,000, और इसके लिए आया टी टू बिल्स पेएबल। ओके, फिर टी क्या किया? बिल डिस्काउंट करा लिया, तो bank discounting charges to bills receivable, bank में पैसा आया 172,800, 7,200 डिस्काउंटिंग चार्जेस और 1,80,000 का बिल गया। बोलो ये वाला एंट्री का कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री जे के बुक्स में क्या होगा? कुछ नहीं होगा। अरे भाई टी ने बिल डिस्काउंट कराया, जे को इस बात से क्या मतलब है? जे को तो तब मतलब होगा जब उसको पैसा मिलेगा। बात समझ में आ रहा है? अब यहां पर आपको परसेंटेज नहीं बताया कि कितना परसेंटेज ट्रांसफर किया, यहां पर अमाउंट बताया कि 59,600 ट्रांसफर किया, 59, अ, 57,600 ट्रांसफर किया, 57,600 ट्रांसफर किया आउट ऑफ 172,800।
वन थर्टी।
अरे भाई उसके पास अकाउंट में पैसा कितना है? 172,800 है। 172,800 में से 57,600 ट्रांसफर कर दिया, कितना ट्रांसफर कर दिया बोलो? 33.33% आएगा, that is 1/3, that is 1/3। तुम ऐसे करके देख लो ना, 172,800, 172,800 डिवाइड बाई 3, 57,600 एग्जैक्टली आ रहा है। तो इस बार जो डिस्काउंटिंग चार्जेस है 7,200, वो भी वैसे ही बियर करेगा। T is using 2/3 of the पैसा and J is using only 1/3 of the पैसा, तो डिस्काउंटिंग चार्जेस भी 4,800, 2,400, 2/3 1/3, 7,200 का 2/3 टी बियर करेगा, 1/3 जे बियर करेगा। पक्का?
हाँ।
तो यहाँ पे अभी तो एंट्री नहीं होगा, ये, अ, जे के बुक्स में ये वाले पॉइंट पे एंट्री नहीं होगा, बट जैसे ही बैंक से ट्रांसफर करेगा देखो पैसा, क्या एंट्री होगा, जे 57,600 डिस्काउंटिंग चार्जेस, ये तुम 1/3 कैलकुलेट कर लिए अपने ना वर्किंग नोट में कैलकुलेट कर लिए 1/3, 7,200 का 1/3 कितना होता है, 2400 टू बैंक अकाउंट, एक मिनट सॉरी सॉरी ये डिस्काउंटिंग चार्जेस क्रेडिट होगा गाइज, यहां पे ना जे डेबिट होगा 60,000, अपने बैंक अमाउंट है देखो टू बैंक कितना है, टू बैंक है 57,600, टू डिस्काउंटिंग चार्जेस है
दो हज़ार
7,200 का 1/3 दैट इज 2,400। तो टोटल 57,600 तो एक तो पैसा ट्रांसफर किए और खर्चा भी 2,400 वो बियर करेगा, तो जे को डेबिट एक्चुअली करेंगे 60,000। और ये क्या बोलेगा, मेरे पास बैंक में पैसा आया 57,600 और डिस्काउंटिंग चार्जेस ये अपना बुक करेगा 2,400, क्या टू टीज अकाउंट 60,000।
टू
बोलो क्लियर है क्या ये वाला बात? ठीक है, यहां तक का बात डन है। ये सारा काम हो रहा था फर्स्ट अप्रैल 22 को, फर्स्ट अप्रैल 22 के दिन हुआ ये सारा काम। 3 महीना का बिल है, मतलब मई जून जुलाई, फोर्थ जुलाई, नेक्स्ट एंट्री होना है फोर्थ जुलाई को, फोर्थ जुलाई 22 को। फोर्थ जुलाई 22 को आइडियली, आइडियली क्या होना है, टी, टी ट्रांसफर करेगा जे को, क्योंकि जे के लिए बिल्स पेबल है, J have to pay to bank कितना 180, बट उसमें से 60,000 ही तो इसका है, 1,20,000 तो मिलना था टी से। टी बोला देख भाई हम 1,20,000 अभी नहीं दे पाएंगे, एक काम कर तुम मेरे को एक नया बिल रेस कर, वो बिल हम एक्सेप्ट करते हैं। तो ठीक है, इस बार ये बिल एक्सेप्ट करेगा, बोलेगा जे टू बिल्स पेएबल। ये अमाउंट कितने का है, 2,52,000 का नया बिल है। देखो ये वाला लाइन वापस से पढ़ना, on the due date T being unable to remit the amount due accepts a bill of 252 for 3 months. इस बार डेट बता दी अपने को, which is discounted by J from his banker for 246.60। ठीक है, तो पहले तो 252 का बिल इशू करेगा 2,52,000, और इसके लिए bills receivable to T two lakh fifty two thousand, correct है। अब ये क्या करेगा, सबसे पहले बिल डिस्काउंट कराएगा, bank discounting charges to bills receivable. Bills receivable two lakh fifty two thousand का गया, बैंक में पैसा आया two lakh forty thousand six sixty, two lakh forty thousand six sixty, और बाकी का बैलेंसिंग फिगर गया।
इसमें मतलब वो नहीं होगा, डिसऑनर विसऑनर नहीं होगा।
डिसऑनर हुआ कहां?
ग्यारह हज़ार तीन सौ।
डिसऑनर हुआ ही नहीं। देखो हम दिखा रहे हैं अभी डिसऑनर हुआ ही नहीं, अभी तुमको दिख जाएगा, अभी दिख जाएगा।
बैंक में पैसा भी होगा।
देखो ग्यारह तीन सौ चालीस पक्का, यहां पे देखो पहले इस एंट्री का कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री यहां होगा कुछ? कुछ नहीं होगा सर, ये तो बिल डिस्काउंट कराया है, जे के पास बिल रिसीवेबल था वो डिस्काउंट कराया है, यहां पे इसको कोई मतलब नहीं है। अभी यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात सुनो सबको, जे अभी क्या करेगा पता है, जो पहला वाला बिल है ना इसको पे ऑफ कर देगा, क्योंकि देखो उसके पास अभी बैंक में पैसा आ गया बहुत सारा, इससे वो पुराना वाला जो बिल्स पेबल है उसको पहले सल्टा देगा। बात समझ में आ रहा है? वो पहला वाला बिल डिसऑनर हुआ ही नहीं ना। ये वाला एंट्री हम लोग क्वेश्चन नंबर वन में नहीं देख पाए थे क्योंकि इसके बुक्स का अकाउंटिंग अपने कर ही नहीं रहे थे, बी के बुक्स का अकाउंटिंग अपने कर ही नहीं रहे थे, खाली ए का बुक्स का अकाउंटिंग किए थे। अभी ये वाले समय हम तुमको जे का भी बुक्स का एंट्री बता रहे हैं। इनफैक्ट क्वेश्चन नंबर वन में भी ये वाला एंट्री बी ने पास किया था, बी का अपने अकाउंटिंग किए नहीं। बात समझ में आ रहा है? पहला वाला बिल छह हजार रुपया का था ना, क्वेश्चन नंबर वन में पहला बिल छह हजार का, ये छह हजार का पेमेंट बी ने किया था जब दस हजार पांच सौ में से उसको नौ हजार नौ सौ मिल चुका था, इस नौ हजार नौ सौ में से वो छह हजार पे कर दिया था बैंक को। बात समझ में आ रहा है? इस क्वेश्चन में यहां पे दो चालीस छह सौ साठ जो आया उसमें से एक अस्सी पे कर दिया बैंक को,
बाकी
राइट। अब देखो, अब बाकी इसके पास पैसा, पैसा बचा हुआ है, ये पैसा में से कितना रुपया ट्रांसफर कर रहा है, जे सेंड्स चालीस चार सौ चालीस टू टी। अब मेरे को अमाउंट पहले परसेंटेज खाली कैलकुलेट करके बताओ रफ में। देखो टोटल अमाउंट कितना है 252, पहले 252 छोड़ो, पहले दो चालीस छह सौ साठ में से, दो चालीस छह सौ साठ में से टी कितना यूज कर रहा है, टी यूज कर रहा है, एक तो पहले उसको एक लाख बीस हजार देना था वो नहीं दिया, वो यूज कर लिया वो, और प्लस उसको पैसा मिल रहा है चालीस चार सौ चालीस, Out of 2,40,660, not out of 252, please understand the difference. 252 में से नहीं, 2,40,660 में से, 2,40,660 रुपया में से टी कितना यूज कर रहा है? 1,60,440। 16440 डिवाइड बाई 240 660 इंटू 100, इस बार आ रहा है 2/3। तुम इसको ऐसे करके देख लो, 2,40,660, 2,40,660 इंटू 2 डिवाइड बाई 3, देखो एक साठ चार सौ चालीस आ रहा है। इस एक सा, हाँ फिर से रिपीट कर रहे हैं, चलो यहां पे हम रिपीट कर रहे हैं, अभी लिखना मत, ध्यान देना। अभी 2,40,660 रुपया बी के पास अकाउंट में पैसा है। अब ये जो हाथ में इसके दो चालीस चार छह सौ साठ आया, उसमें से एक अस्सी वो ट्रांसफर कर दिया बैंक को तुरंत, बट ये बैंक को जो एक अस्सी दिया उसमें से तो एनीवेज 1,20,000 मिलना था ए से, बोलो यस और नो। उसका खुद का तो 60,000 ही था लायबिलिटी, एक बीस तो मिलना था उसको टी से, वो एक बीस टी से मिला नहीं, वो एक बीस इसमें से रिकवर किया, बोलो यस और नो। अरे ये दो चालीस छह सौ साठ में से वो रिकवर किया 1,20,000 टी से जो मिलना था, मतलब इसमें टी का शेयर और जे का शेयर कितना कितना जब निकालेंगे तो अपने बोलेंगे कि सर देखिए पहले तो इसको 1,20,000
देना था।
देना चाहिए था, इसका तो 60,000 ही था ड्यू, प्लस इसको चालीस चार सौ चालीस चार सौ चालीस इसको भेज दिए, वो भी टी यूज कर रहा है, बाकी बचा हुआ पैसा तुम देख लो ये यूज करेगा।
दे दिए।
देखो हम दिखाते हैं कैलकुलेटर में, 2,40,660 आया, उसमें से माइनस 1,80,000 बैंक को दे दिए तो बचा 60,660, इसमें से माइनस चालीस चार सौ चालीस ए को ट्रांसफर कर दिया तो इसके पास खाली 20,220 ही तो बचा। तुम देख लो ये पूरा हिसाब हो गया 2,40,660 का। दो चालीस छह सौ साठ में से 1,20,000 तो ये यूज करा ही है, इसको देना था नहीं दिया, तो उसी का तो पैसा हुआ, वही तो यूज किया। वो 3 महीने के लिए कौन किया ये वाला 1,20,000 यूज? टी तो यूज किया, ये एक बीस टी यूज किया, ये चार चालीस और टी को दे दे रहे हैं, वो भी वही यूज कर रहा है, ये अपना खुद का 60,000 और बाकी बचा हुआ बैलेंस ये यूज कर रहा है। तो अगेन तुम रेशियो निकालोगे तो ये रेशियो आएगा 2/3 1/3। अब डिस्काउंटिंग चार्जेस जो कटा ग्यारह तीन सौ चालीस, वो भी तो 2/3 1/3 करना पड़ेगा। ये ग्यारह तीन सौ चालीस भी तो टी और जे में 2/3 1/3 करना पड़ेगा। बोलो कितना हुआ?
उनका जोड़ा सेवन फाइव सिक्स।
7560 आया। आराम से टेक योर टाइम, ये वाला कैलकुलेशन आराम से समझो। क्लियर है? क्वेश्चन का लैंग्वेज फिर से रीड करना तो एक बार करो आराम से, शांति से, बिना हड़बड़ाए। कंफर्टेबल हो तो आगे बढ़ेंगे, मूव करें, ठीक है। ये अभी यहां पर आपने क्या किया, पहले ये बिल डिस्काउंट कराया, बहुत सारा पैसा, पैसा ही पैसा हो गया, उसमें से एक अस्सी पे कर दिया। अब क्या करा, रेमिट किया, किसको, टी को। तो टीज अकाउंट डेबिट टू, एक तो बैंक से पैसा गया चालीस चार सौ चालीस और दूसरा डिस्काउंटिंग चार्जेस ग्यारह तीन सौ चालीस में से, डिस्काउंटिंग चार्जेस ग्यारह तीन सौ चालीस में से उसको कितना भेजेगा। ये जो ब्रैकेट वाला कैलकुलेशन है ये इंपॉर्टेंट है, वो तो अभी हम तुमको रफ में करके दिखाए, एग्जाम में ये वाला ब्रैकेट वाला कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है। तुम बोलेगा एक लाख बीस हजार तो जो टी से मिलना था वो टी नहीं दिया, वो यूज कर रहा है, प्लस चार सौ चालीस, चार सौ चालीस और यूज कर रहा है टी, आउट ऑफ कितना,
दो चालीस।
दो चालीस छह सौ साठ, नॉट टू फिफ्टी टू। जो नीचे गलती से टू फिफ्टी टू लिख देगा ब्लंडर है भाई, समझ नहीं रहा बात को। टू फिफ्टी टू तो इंक्लूडिंग डिस्काउंटिंग चार्जेस है, यहां तो अपने बात कर रहे हैं पैसा कितना यूज कर रहा है, तो पैसा जितना मिलेगा उसमें से कितना यूज कर रहा है वो बात करेंगे ना। टोटल अवेलेबल पैसा कितना है, दो चालीस छह सौ साठ, अवेलेबल थोड़ी है टू फिफ्टी टू, वो तो बिल का अमाउंट है टू फिफ्टी टू, तो उसमें से ग्यारह तीन सौ चालीस तो डिस्काउंटिंग चार्जेस है। हम लोग तो ग्यारह तीन सौ चालीस का रेशियो निकालने का कोशिश कर रहे हैं कि ग्यारह तीन सौ चालीस में से उसका खर्चा कितना, ये कोशिश कर रहे हैं। तो ये निकलेगा तो रेशियो टू फोर्टी सिक्स सिक्सटी में से दो चालीस छह सौ साठ में से वो यूज कर रहा है वन सिक्सटी फोर फोर्टी। तो बताओ ग्यारह तीन सौ चालीस का ये रेशियो के हिसाब से खर्चा कितना आया, सेवन फाइव सिक्स जीरो आ रहा है।
Seven five six.
तो इसका मतलब सेवन फाइव सिक्स जीरो प्लस चालीस कितना, फोर्टी एट थाउजेंड।
Forty thousand. Forty eight thousand.
अब तुम ये फोर्टी एट थाउजेंड देखो, फोर्टी एट थाउजेंड और प्लस एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार प्लस फोर्टी एट थाउजेंड, टोटल वन सिक्सटी एट आया। This is two third of two fifty two, two fifty two का टू थर्ड है क्योंकि इसमें डिस्काउंटिंग चार्जेस भी तुमने इंक्लूड किया। बात समझ में आ रहा है? टू फिफ्टी टू का वन थर्ड देखना है तो फिर डिस्काउंटिंग चार्जेस को इंक्लूड करके देखो। बात समझ में आ रहा है?
हाँ, अब इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री इसके बुक्स में भी आएगा। सर ये वाला दोनों एंट्री तो इसके बुक्स में नहीं आया, पहले ये बिल डिस्काउंट कराया और पुराना वाला बिल का पेमेंट किया, ये दोनों एंट्री तो सिर्फ जे के बुक्स में है, इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री टी के बुक्स में नहीं आएगा। अब ये एंट्री बताओ क्या पास करेगा?
बैंक
ये बोलेगा मेरे पास बैंक में पैसा आया चालीस चार सौ चालीस और मेरे को नया वाला बिल का डिस्काउंटिंग चार्जेस बियर करना पड़ा seven five six zero and J's account settle हो गया फोर्टी एट थाउजेंड से। तो अब ये टोटल पता है आउट ऑफ टू फिफ्टी टू कितना यूज कर रहा है, वन सिक्सटी एट। एक तो एक बीस देना था वो दिया नहीं, वो अभी भी यूज किए जा रहा है, और नया वाला फोर्टी एट थाउजेंड और यूज कर रहा है, वन सिक्सटी एट यूज कर रहा है। अब इसका ड्यू डेट आया, नेक्स्ट एंट्री, इसका ड्यू डेट, इसका ड्यू डेट फिर से तीन महीना का बिल था ये, तो फोर्थ जुलाई से अगस्त सितंबर अक्टूबर, fourth October, three grace day seventh October, next entry on seventh October. Seventh October को बोलो किसको पहले, सबसे पहले क्या करना चाहिए था? सर बिल्स पेएबल इस बार किसके लिए है? बिल्स पेएबल टी के लिए इस बार बिल्स पेएबल है, उसको पे करना है, पर इंसॉल्वेंट कौन हो रहा है?
ठीक है।
वो खुद ही हो रहा है इंसॉल्वेंट। देखो before maturity of the bill T becomes bankrupt, तो टी इंसॉल्वेंट हो गया तो पहले तो ये बिल डिसऑनर होगा। ध्यान से समझो फिर से, पहला वाला बिल डिसऑनर नहीं हुआ, टी को जो अपना शेयर पे करना था वो नहीं पे कर पाया, तो एक, ये लोग एक और नया अकोमोडेशन बिल में चला गया, समझ गए?
तो
दूसरा वाला भी अकोमोडेशन बिल है,
पहला पे
दूसरा वाला बिल में अब, अब जो दूसरा वाला सेकंड बिल है उसका ड्यू डेट आया तो नया अकोमोडेशन बिल अब नहीं बनेगा, क्योंकि बैंक अब जाकर के बोल देगा कि भाई तुम लोग ये साइकिल चलाते रहेगा क्या, पहले पे कर, समझ गया? तो मैक्सिमम दो, दो पार्टी मिलकर के मैक्सिमम दो ही अकोमोडेशन बिल तक एक्सटेंड कर सकता है, उसके बाद बैंक का साइकिल में वो लोग फंस जाएगा, ठीक है? तो अब पे करना पड़ेगा, अब नया बिल रेज नहीं कर सकता है, अब नया बिल डिस्काउंटिंग नहीं होगा, तो यहां पर बिल डिसऑनर हो गया, क्योंकि पैसा तो लोगों के पास पहले दिन से ही नहीं था, समझ रहा है? ये हमेशा इसमें जो भी क्वेश्चन आएगा पक्का बिल डिसऑनर वाला ही सम आएगा। तो बिल डिसऑनर हुआ, नेक्स्ट बोलो एंट्री क्या पास करे, bills payable to J's account, कितने का? Two lakh fifty two thousand का नया बिल है। अब ये बिल डिसऑनर एंट्री इसको क्या पास करना पड़ेगा, इसको कुछ पास करना पड़ेगा या बिल डिसऑनर का? इसको पे करना है, इसको पेमेंट का एंट्री पास करना पड़ेगा, तो इसका पेमेंट का एंट्री पास कर दे सात अक्टूबर को,
हाँ करना तो पड़ेगा।
करना तो पड़ेगा ही। ये बोलेगा मेरे को टी से पैसा चाहिए, टीज अकाउंट डेबिट कितना, two lakh fifty two thousand To bank.
Sir टी से तो फिफ्टी परसेंट ही मिल रहा है ना?
हाँ,
टी से तो फिफ्टी परसेंट मिल रहा है।
अब देखो क्या बोल रहा है, 50 पैसा इन रुपी। हाँ, अब तुम एट दिस पॉइंट, अब तुम पोजीशन देखेगा, at this point if you look at the position, तो अब सिचुएशन ये है कि 252 का, 252 का 2/3 कितना होता है, 168। 168 T is suppose to pay to J, but वो 168 का आधा ही पे कर पाएगा, 84 ही पे कर पाएगा, बाकी 84 टी के लिए हो गया डेफिशिएंसी, जे के लिए हो गया बैड डेट। बात समझ में आ रहा है? तो एंट्री पास करो, नेक्स्ट एंट्री ये बोलेगा J's account debit 1,68,000, 2/3 of 252, तुम डायरेक्टली कर सकता है 252 का 2/3, पे तो किया खाली 50 पैसा इन रुपी 84,000, और बाकी 84,000 इसके लिए हो गया डेफिशिएंसी। एकदम कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री ये क्या पास करेगा, ये बोलेगा मेरे पास बैंक में पैसा आया सिर्फ 84,000, बाकी मेरा बैड डेट हो गया 84,000 टू टीज अकाउंट 1,68,000। और इसको पूरा क्रॉस चेक करने के लिए, थोड़ा कॉन्सेप्ट को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम लेजर भी दिखा देते हैं। In the books of T, J's account, in the books of T, J's account, and in the books of J, T's account. सबसे पहले J ने बिल, अ, T ने बिल ड्रॉ किया J को, तो बिल रिसीवेबल टू J हो गया। पहला वाला बिल कितने का था, 1,80,000 का, और इसके लिए हो गया था बिल्स पेबल,
सर
बोल है ना, J के बुक्स में T account debit to bills payable, done है। फिर एक एक करके एकदम डेट वाइज चलो। ये बिल डिस्काउंट कराया, बिल डिस्काउंट कराने का एंट्री इसके लेजर में थोड़ा ना आएगा, राइट। डिस्काउंटिंग कराने के बाद जो इसको पैसा रेमिट किया, 1/3 पैसा रेमिट किया, और डिस्काउंटिंग चार्जेस भी 1/3 रेमिट कर दिया। ये वाला एंट्री, ये वाला एंट्री 57,600 और 2400, वन थर्ड रेमिट कर दिया, ठीक है। उसके बाद ड्यू डेट आया, ड्यू डेट पे, अच्छा इसके बुक्स में भी एंट्री पास कर देते पहले। बैंक आया 57,600 और डिस्काउंटिंग चार्जेस आया 2400। अब ड्यू डेट आया तो T was suppose to pay to J but did not pay, rather a new accommodation bill was entered into. New accommodation bill के हिसाब से इसके पास एक नया बिल्स पेएबल आ गया 2,52,000 का और इसके लिए बिल्स रिसीवेबल आ गया। ये 252 का बिल को डिस्काउंट कराया जे, राइट। डिस्काउंट कराने का पोस्टिंग इस लेजर में नहीं आएगा, लेकिन फिर उसका टू थर्ड अमाउंट,
ट्रांसफर।
टू थर्ड पूरा ट्रांसफर नहीं किया, एक्चुअल में चालीस चार सौ चालीस ही ट्रांसफर किया, डिस्काउंटिंग चार्जेस टू थर्ड ट्रांसफर करेंगे। बात समझ में आ रहा है? मतलब ये वाला पोस्टिंग बहुत आराम से समझो। टू बैंक ये कितना किया, चालीस चार सौ चालीस ना, और discounting charges total two third which was 7560।
five six zero.
और ये भी एंट्री क्या पास करेगा, ये बोलेगा मेरे लिए और बैंक में पैसा आ गया चालीस चार सौ चालीस और मेरा इस बार डिस्काउंटिंग चार्जेस और आ गया 7560। वापिस से अब इसका ड्यू डेट आया, जब इसका ड्यू डेट आया तो जे इंसॉल्वेंट हो गया, जे बोल रहे हैं सॉरी, टी इंसॉल्वेंट हो गया। टी इंसॉल्वेंट हो गया तो पहले टी क्या करेगा, इस बिल्स पेएबल का रिवर्सल एंट्री पास करेगा, by bills payable 2,52,000 dishonour, और ये क्या करेगा, टू बैंक, इसको बैंक से पे करना पड़ गया ना 252, क्योंकि ये बैंक से डिस्काउंट करा के रखा था। टी डिड नॉट पे तो जे हैड टू पे 2,52,000, राइट। अब ये क्या कर रहा है, जितना पैसा देना था उसका 50% दे दिया, बाकी पे नहीं कर पाया। टू बैंक 84,000 तो पे कर दिया, बाकी डेफिशिएंसी हो गया। और तुम इसको मैच कराओ, ये मैच होगा। ये भी बोलेगा मेरे पास बैंक में पैसा आ गया 84,000 और बाकी हो गया बैड डेट 84,000। मैच करा के टोटल बोल दो दोनों के लेजर में कितना कितना हो रहा है,
चार लाख अस्सी।
480 exact.
हम्म, चार लाख अस्सी।
Take your time and understand the ledger.
डन है? यहां तक कोई डाउट किसी को? क्लियर है सर। ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है बट कंपैरेटिवली बल्कि इजियर क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंट है। ये भी अकोमोडेशन बिल है, अलग टाइप का अकोमोडेशन बिल है, राइट, हल्का सा डिफरेंस है। क्या है अभी पता चल जाएगा क्वेश्चन रीड करते ही, बल्कि कंपैरेटिवली इतना ज्यादा कैलकुलेशन है ही नहीं जितना इसमें था। देखो देखो क्या हो रहा है। ऑन फर्स्ट जुलाई 22, जॉर्ज बोले कि गॉर्ज बोले? जॉर्ज ही बोलते हैं। George drew a bill for 180 for 3 months to Harry for mutual accommodation. ठीक है, Harry accepted the bill of exchange. Sir यहां तक तो एकदम सेम लग रहा है, बट इसके बाद देखो, George had purchased goods worth rupees 1,81,000 from Jack on the same date. उसी दिन जैक से 181 का गुड्स परचेज किया था। George endorsed Harry's acceptance to Jack in full full settlement, right, मतलब बैंक से डिस्काउंट नहीं करा करके अपने किसी क्रेडिटर को पे कर दिया। इस बार सुनना आपस में क्या बात कर रहा है, आपस में जॉर्ज और हैरी बात कर रहा है। जॉर्ज बोल रहा है हैरी को, भाई हैरी सुन, तुम, हम तेरे पे एक बिल ड्रॉ कर रहा है, तुम बिल एक्सेप्ट करके एक बार प्लीज दे दे, देख तुम मेरा दोस्त है, मेरे पास एक अस्सी का बिल आ गया, ये हम बैंक से डिस्काउंट नहीं कराएंगे, एक बार मेरे को पैसा का जरूरत है, ये 180 का जो मेरे पास बिल आया ना, ये मेरा एक क्रेडिटर है, है, जै, क्या नाम है उसका, जैक, हम जैक को ये एक अस्सी का बिल एंडोर्स कर देंगे। हम उससे 1,81,000 का गुड्स खरीदे हैं, हम उसको पूरा 181 अभी पे नहीं कर सकते, हम तो एक तो पहले तो उससे नेगोशिएशन करेंगे, हजार रुपया का डिस्काउंट मांगेंगे और 180 रुपीस पेमेंट कर देंगे by endorsing the bill receivable that you give me. मतलब तुम जो बिल एक्सेप्ट करके देगा वो हम उसको एंडोर्स कर देंगे। बात समझ में आया? ठीक है। उसके बाद देखो ये हुआ फर्स्ट जुलाई 22 को। अब इसके तीन महीना बाद, फर्स्ट जुलाई से तीन महीना बोलो कब होता है? फर्स्ट सितंबर, फर्स्ट अक्टूबर, फर्स्ट अक्टूबर होता है। बट उसके पहले ही तीन महीना का बिल था, लेकिन दो महीना बाद ही ऑन फर्स्ट सितंबर 22 अभी जैक क्या किया, Jack purchase goods worth rupees 190 from Harry, right. Jack endorsed the bill of exchange received from George to Harry and paid rupees 9000 in full settlement.
अब देखो हैरी के पास, हैरी का सिचुएशन समझना, हैरी का सिचुएशन ये है कि वो जो बिल एक्सेप्ट किया था उसके लिए बिल्स पेबल था, अभी घूम के बिल उसी के पास आ गया, अब वापस से होल्डर ऑफ द बिल उसी वही है, तो वो अपने बुक्स में क्या करेगा, बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल को फर्स्ट सितंबर को ही कैंसिल कर देगा। बिल का वैसे तो ड्यू डेट था first October plus three grace days fourth October, बात फोर्थ अक्टूबर तक पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि हैरी के पास उसी का बिल्स पेबल घूम फिर के वापस से उसी के पास आ गया, वो अपना फर्स्ट सितंबर को ही bills payable to bills receivable cancel कर देगा। बट सर लेकिन बात समझो, हाँ हाँ अभी ध्यान से सुनना, लेकिन सर हाँ वो गुड्स तो बेचा है ना, हैरी गुड्स तो बेचा था, उसके बदले तो उसको पैसा तो चाहिए, वो पैसा किससे लेगा, जॉर्ज से लेगा।
तो दिया हुआ है सर, गुड्स तो दिया हुआ है उसको। जॉर्ज लेकिन अकाउंट में तो कुछ
कैसे लेगा देखो आएगा। On first September Jack purchase goods 190 from Harry, Jack endorse the bill of exchange receive from George to Harry and paid 9000 in full settlement. मतलब एक नब्बे का गुड्स परचेज किया, एक अस्सी का बिल एंडोर्स कर दिया, 9000 बैंक से पे कर दिया, 1000 रुपया का डिस्काउंट ले लिया of the amount due to Harry. On first October 22 Harry purchased goods worth rupees 2 lakh from George. अब हैरी क्या बोल रहा है, बोला कि मेरे को भी तो रिकवर करना है, अब हम तेरे से गुड्स परचेज करेंगे कितने का, 2 लाख का, बट तुमको पेमेंट पता है कितना करेंगे, खाली 20,000, क्योंकि एक अस्सी का तो हम तेरे लिए पहले से बिल एक्सेप्ट करके रखे थे। Harry paid the amount due, amount due is only 20,000 to George by cheque. Give the necessary journal entries in the books of Harry, George, Jack. तीन तीन पार्टी होने से, इतना सारा ट्रांजैक्शन होने से पूरा दिमाग में गोल मटोल हो गया है। एक बार वापस से सर बता दीजिए प्लीज डायग्राम के थ्रू। क्वेश्चन नंबर 3, तीन पार्टी है, जैक, गॉर्ज या जॉर्ज, जी बोलेंगे अपने इसको अब, जी, एच और जे। एक एक करके देखो। इसके लिए पहले तो बिल्स पेबल हुआ एक अस्सी का, ये बिल्स एक्सेप्ट करके दिया, एक तरह से पेमेंट कर दिया ना, एक तरह से ये जॉर्ज को पेमेंट कर दिया, ठीक है। इसके पास बिल्स रिसीवेबल आया 180 का, ठीक है। अब ये 180 का बिल पे कर दिया किसको, जैक को। ये तो उसका सप्लायर था, प्रॉपर सप्लायर था, मतलब इससे ये गुड्स खरीदा था। कितने का गुड्स खरीदा था,
वन एट्टी वन
वन लाख एट्टी वन का खरीदा था एक्चुअल में। जब पे किया तो डिस्काउंट भी ले लिया 1000 रुपए का, ठीक है, एक तो डिस्काउंट हजार रुपए का और एक अस्सी का बिल एंडोर्स कर दिया, एंड बिल एंडोर्स्ड। बात समझ में आ रहा है, करेक्ट है ना? ठीक है। अब जैक क्या किया, गुड्स परचेज किया किससे, हैरी से। जैक परचेज किया हैरी से, तो यहां पे अपने बोल सकते हैं हैरी ने इसको गुड्स दिया, हैरी ने इसको गुड्स दिया कितने का,
One ninety one ninety.
Goods of 1,90,000। इसके बदले वो क्या क्या पे किया,
नौ हज़ार रुपये कैश।
एक तो बिल एंडोर्स कर दिया, एंडोर्स हो गया बिल 180 का, कैश में पे किया 9,000, बाकी ये डिस्काउंट ले लिया 1000, 190 सेटल हो गया इसका, खत्म। अब हैरी क्या कर रहा है, गुड्स परचेज कर रहा है
जॉब्स
जॉर्ज से, थोड़ा ज्यादा हो गया, एक मिनट, गुड्स ऑफ 2 लाख, बट ध्यान से समझो, ये गुड्स जो खरीदा 2 लाख का, इसके बदले ये एक अस्सी तो पहले से पे करके रखा है, अब एडिशनल, अब ड्यू अमाउंट जितना है बस उतना ही पे करेगा। बोलो कितना, 20,000।
Twenty thousand.
अभी पूरा साइकिल समझ में आ रहा है क्या हुआ? अब तुम डायग्रामेटिकली देख रहे हो तो तुमको एकदम सिंपली समझ में आ रहा है, क्लियर है? अरे एक अस्सी पहले से पे करके रखा था, जबरदस्ती दोस्ती के नाम पर एक अस्सी का बिल एक्सेप्ट करके बैठा था, तो अब ड्यू अमाउंट 20,000 ही तो है। क्लियर है बात? तीनों के बुक्स में अकाउंटिंग पूछा है, आ, हैरी, जॉर्ज और जैक, एक एक करके तीनों के बुक्स का अकाउंटिंग बताओ। क्या बोला? पहले हैरी, फिर जॉर्ज और फिर जैक। कॉलमनर बना ले क्या?
तीन तीन कैसे मिलता है?
हैरी नहीं बनेगा, ट्राई करते हैं ना, थोड़ा सा टाइम सेव करना है।
तीन एक साथ। नहीं नहीं एक साथ
देखो इजी सा चीज है, डेट हम लोग इग्नोर कर देंगे और नरेशन इग्नोर कर देंगे, बीआर और बीपी लिखेंगे,
अरे वो पहले भी कर लिए।
पूरा कोशिश करेंगे, बट एक बार तीनों बनाएं, एक बार में तीनों का अकाउंटिंग खत्म करेंगे, एक एक करके। पहला ट्रांजैक्शन किसके किसके बुक्स में होगा? जॉर्ज और हैरी।
डेट नहीं दी है सर।
डेट दिया है, डेट अपने भी देंगे, अभी हम इग्नोर कर रहे हैं। हम तुमको वैसे बता देते हैं, पहला ट्रांजैक्शन तो फर्स्ट जुलाई को ही होगा ही। ये लोग ये ट्रांजैक्शन भी जो गुड्स परचेज किया ना, देखो ये गुड्स परचेज का एंट्री चलो हम पहले पास कर देते हैं। जॉर्ज हैड, हैड परचेज बोल रहा है ना, मतलब ये पहले परचेज कर चुका था 181 का, किससे? जैक से।
देख एंट्री, पहला एंट्री चल दिखा देते हैं डेट, फर्स्ट जुलाई 22, फर्स्ट जुलाई 22। पहले तो ये परचेज करके रखा था ऑलरेडी, परचेज टू जैक कितना 181, और जैक ने सेल किया था इसी दिन। डन है ना, पहला वाला एंट्री देख लो। हम ये वाला एंट्री सबसे पहले पास किए बिकॉज यहां पे बोला था हैड, मतलब ये ट्रांजैक्शन पहले ही हो चुका था। Purchase goods, George had purchased 181 का फ्रॉम जैक, मतलब जॉर्ज के लिए परचेज है, जैक के लिए सेल है। ठीक है, इसमें हैरी का कोई लेना देना नहीं है।
सर एक बार फिर से एक्सप्लेन करिएगा पहले जर्नल।
पहला एंट्री देख यहां पे जो हाईलाइटेड है, George had purchased goods worth rupees 181 from Jack. George के लिए परचेज है, जैक के लिए सेल है, इसमें हैरी का कोई लेना देना नहीं था। अब क्योंकि जॉर्ज परचेज किया है तो जॉर्ज को पे करना पड़ेगा, जॉर्ज के पास पैसा है नहीं।
पहला एंट्री नहीं दिखाएँगे जब मतलब बिल्स पेबल ड्रॉ।
अभी देख, अभी आ जाएगा वो वाला। पहले वो गुड्स परचेज किया, ही हैड ऑलरेडी परचेज्ड, क्योंकि हैड वर्ड यूज किया ना तो पहले हम परचेज का एंट्री पास कर दिए। अब जॉर्ज को पे करना है ना 181। जॉर्ज बोला अपने फ्रेंड हैरी को, यार मेरे पास इतना पैसा नहीं है, प्लीज एक रिक्वेस्ट है, तुम एक बिल एक्सेप्ट कर ले और मेरे को दे दे, वो बिल हम उसको एंडोर्स कर देगा। ठीक है, तो अब ये बिल ड्रॉ किया तो इसके लिए इसी दिन सेम डे हो रहा है ये सब, बिल रिसीवेबल टू हैरी, एक अस्सी का बिल आ गया, और हैरी के लिए क्या है ये बिल्स पेबल। ठीक है, जो तुम पहला एंट्री बोलना चाहते थे उसको हम सेकंड एंट्री पास कर दिए। मान लो तुम बोलते हो कि सर हम पहले ये वाला एंट्री पास करेंगे और फिर सेकंड एंट्री ये वाला पास करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि डेट सेम है, सेम डेट में एक एंट्री ऊपर नीचे करने में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Just because had word use किया था इसलिए हम पहले ये वाला एंट्री दिखा दिए कि भाई पहले परचेज सेल हुआ है, ले उसके बाद बिल्स का काम हुआ है। डन है बात। अब इसके पास बिल आ चुका तो अब ये पेमेंट करने जाएगा जॉर्ज, किसको, जैक को। ये पे करने के टाइम पर बोलेगा जैक तेरा 181 जो पेमेंट है ना उसमें से ये बिल तो हम तेरे को एंडोर्स कर दिए 180 का। अरे ये क्या हुआ, 181 का जो पेमेंट करना है, 181 का जो पेमेंट करना है उसमें से एक अस्सी का तो हम तेरे को बिल एंडोर्स कर देते हैं, बाकी प्लीज मेरे को डिस्काउंट अलाउ कर दे। डिस्काउंट मतलब इसके लिए डिस्काउंट रिसीव हो गया। और ये बोलेगा अच्छा ठीक है मेरे पास एंडोर्स बिल जो है, जैक बोलेगा मेरे पास एंडोर्स बिल एक अस्सी का आ गया, साथ में हम डिस्काउंट अलाउ कर दिए हजार रुपया, और जॉर्ज का सेटलमेंट हो गया। बोलो यस और नो, एकदम इजी। अभी इसमें हैरी का कोई लेना देना नहीं था। अब देखो जिसके पास बिल्स रिसीवेबल है ना, वो अपना बिल रिसीवेबल जल्दी से एंडोर्स करना चाहता है। तो जैक क्या किया, गुड्स परचेज कर लिया। जैक के पास बिल रिसीवेबल है ना, जैक परचेज कर लेगा हैरी से, इस बार एक नब्बे का। अच्छा ये ट्रांजैक्शन लेकिन हो रहा है फर्स्ट सितंबर को, तो अभी फर्स्ट, अभी ये सारा ट्रांजैक्शन यहां तक का ट्रांजैक्शन हुआ है फर्स्ट जुलाई को। इतने दिन से ये दो महीना बिल होल्ड करके रखा था, दो महीना बाद ये क्या किया, फर्स्ट सितंबर 22 को ये परचेज कर लिया। किससे? हैरी से। कितना? एक लाख नब्बे हजार का। इसका मतलब हैरी ने सेल कर दिया। हैरी ने सेल किया किसको? जैक को। तो Jack to sale. Now Jack will pay, Jack will pay off to Harry. Pay off कैसे करेगा देखो, हैरी को टोटल 190 देना है। पहले तो ये बिल एंडोर्स कर देगा, जो बिल इसके पास आया हुआ है ना एक अस्सी का, ये बिल एंडोर्स कर देगा। बैंक से पेमेंट कर देगा कितना? 9000। यहां पे कैश या बैंक दोनों लिख सकते हो। क्वेश्चन में जो वर्ड यूज किया है non and paid 9000 in full settlement. अब पेमेंट चेक से किया है कि कैश से किया, कुछ बोला नहीं, तो तुम क्या बोला है?
वो नहीं नहीं ठीक।
पेड 9000 इन फुल सेटलमेंट बोला है, तो चेक से भी पे कर सकता, कैश में भी पे कर सकता। तुम कैश या बैंक दोनों लिख सकते हो यहां पर 9000, और बाकी ये डिस्काउंट रिसीव कर लिया कितना? 1000 का। इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री हैरी के बुक्स में भी आ जाएगा। हैरी बोलेगा मेरे को वापस से मेरा ही बिल घूम फिर के मिल गया, ये वाला बिल वो खुद ही एक्सेप्ट किया था फर्स्ट जुलाई को, और वही वाला बिल घूम फिर के इसके पास आ गया, पैसा आ गया 9000 रुपया, डिस्काउंट अलाउ करना पड़ गया, बोलो कितना? 1000, और जैक का सेटलमेंट हो गया 1,90,000 का पूरा।
अब देखो मजे का बात यह है कि हैरी के बुक्स में ये वाला बिल्स पेबल जो एक अस्सी है, यही बिल्स रिसीवेबल एक अस्सी उसके पास घूम फिर के आ गया। वो इसी दिन एक एंट्री पास करेगा, बोलेगा ना किसी को अब देना है ना किसी से लेना है, बीपी भी डेबिट करो 180 और बीआर भी 180 कैंसिल करो, बिकॉज ये नेट इफेक्ट इसका कुछ नहीं है, ये सिर्फ हैरी का पर्सनल मैटर है। हैरी के लिए बिल्स पेबल है, हैरी के हाथ में बिल्स रिसीवेबल है, होल्डर ऑफ द बिल भी वही है अब, तो वो अपने बुक्स में कैंसिल कर दिया, सेट ऑफ कर दिया बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल को। अब एक लास्ट ट्रांजैक्शन, अब ये परचेज करेगा किससे, जॉर्ज से। ये किस दिन परचेज कर रहा है, डेट दिया है क्या, ऑन फर्स्ट अक्टूबर बोल रहा है, ये वाला ट्रांजैक्शन फर्स्ट अक्टूबर को हो रहा है, मतलब तीन डेट का काम है खाली। तो ये परचेज टू जॉर्ज दो लाख और जॉर्ज के लिए सेल है, हैरी टू सेल्स। और अब जो ड्यू अमाउंट है वो सेटल कर देगा, ड्यू अमाउंट खाली बीस हजार रुपया है। ध्यान से समझना, यहां पे पहला ट्रांजैक्शन देखो, बिल्स पेबल था एक अस्सी और जॉर्ज से रिसीवेबल था वन एट्टी, बट क्योंकि दो लाख का गुड्स खरीद लिया तो पेबल है जॉर्ज को दो लाख, तो नेट में इसका मतलब पेबल कितना है जॉर्ज को, खाली बीस हजार। अरे एक अस्सी तो रिसीवेबल था जॉर्ज से, अब दो लाख पेबल टू जॉर्ज, मतलब नेट में बीस हजार पेबल टू जॉर्ज, तो जॉर्ज ट्वेंटी थाउजेंड और चेक से पे कर रहा है। ये वाला बात इस क्वेश्चन में एकदम क्लियर बोला है, यहां पे तुम कैश नहीं लिख सकते हो। बैंक टू हैरी, खत्म।
चेक में
चेक मेंशन किया हुआ है, देख ये वाला अमाउंट के लिए बीस हजार रुपया, Harry paid the amount due to George by cheque, तो हैरी ने बीस हजार रुपया का चेक पे कर दिया टू जॉर्ज।
एग्जाम में कैसे करेंगे?
कैसे मतलब? हाँ मतलब अलग अलग करना पड़ेगा। एग्जाम में जनरली तुमको तीन पार्टी का जर्नल एंट्री पूछता नहीं है, दो का पूछ सकता है, तुम अलग अलग करोगे। अरे भाई मार्क्स देगा, अब ये वाला क्वेश्चन अगर पंद्रह मार्क्स का दे रहा है तो तुमको करना पड़ेगा ना उतना मेहनत, तो थोड़ा तो मेहनत करना पड़ेगा ना। अब ये अगर तीन तीन पूछेगा तो तुम्हारे लॉटरी है, बल्कि बढ़िया है, पूछ तीनों का बुक्स। सोचो खाली एक ही का बुक्स अगर पूछा तो भी तुमको एक बार पूरा क्वेश्चन को ही सॉल्व तो करना पड़ा, इससे अच्छा तीनों का बुक्स पूछ ले, क्योंकि उसको मार्क्स फिर वैसा देना पड़ेगा ना। अगर एक ही का बुक्स पूछे तो तुमको पांच या छह या सात मार्क्स का दे देगा, दो का भी बुक्स, बुक्स पूछ लिया तो कम से कम दस मार्क्स देना पड़ेगा।
तीनों पूछा तो पक्का 15 मार्क्स देना पड़ेगा, मतलब 14 मार्क्स, मतलब, अ, हाँ फुल मार्क्स का, मतलब मैक्सिमम मार्क्स का क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, ठीक है। चलो ये सम, अब तुम यहां पे जब देखेगा तो तीनों का लेजर में एक दूसरे को जो पेबल रिसीवेबल है जीरो हो चुका है, और ना किसी के हाथ में बिल्स पेबल है ना किसी के हाथ में बिल्स रिसीवेबल है, पूरा सेटल हो चुका है, ठीक है। एक बार ये वाला सम अपने आप रिवाइज कर लेना, ये वाला इजी क्वेश्चन है, हम इसे मूव कर रहे हैं, लास्ट क्वेश्चन है वो करने जा रहे हैं। कोई क्वेश्चन है तो पूछो।
एक बार वो वाला एक्सप्लेन कर दो पेएबल रिसीवेबल कैंसिल हो गया।
कौन सा? ये वाला, ये वाला एंट्री देख, स्टार्टिंग में हैरी ने ना बिल एक्सेप्ट किया था अपने फ्रेंड जॉर्ज के लिए, एक अस्सी का बिल।
हाँ।
क्यों, क्यों एक्सेप्ट किया था? सो that George ये वाला बिल एंडोर्स कर सके अपने सप्लायर जैक को। तब से तुम देख इसका जॉर्ज से रिसीवेबल ही पड़ा एक अस्सी का, ये तो मिला ही नहीं, और बिल्स पेबल है इसके बुक्स में एक अस्सी का, राइट, ये एक अस्सी का बिल्स पेबल ही है। अब वही वाला बिल घूम फिर के जॉर्ज ने दिया जैक को, जैक ने परचेज किया था हैरी से और हैरी को दे दिया। अब हैरी के बुक्स में यही वाला बिल रिसीवेबल घूम के आ गया, यही सेम बिल इसके लिए एक तरफ बिल्स पेबल भी है और यही वाला सेम बिल इसके लिए बिल्स रिसीवेबल भी है। तो अब एक्चुअल में तो किसी को देना या किसी से लेना नहीं है। बैलेंस शीट के असेट साइड में जबरदस्ती का एक अस्सी का बिल्स रिसीवेबल आ रहा है, बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में जबरदस्ती का एक लायबिलिटी एक अस्सी आ रहा है, एक अस्सी एक अस्सी दोनों तरफ बिना मतलब का आ रहा है। एक्चुअल में किसी को कुछ देना नहीं है, किसी से कुछ लेना नहीं है, इसलिए ये कैंसिल कर दिया। जबरदस्ती बैलेंस शीट को हैवी रख के क्या फायदा, ये लायबिलिटी है ही नहीं इसको हटा, ये रिसीवेबल है ही नहीं इसको हटा।
अच्छा ये एंट्री अगर नहीं भी मिले तो भी अल्टीमेटली बैलेंस शीट मैच होएगी।
बैलेंस शीट तो मैच होगा, लेकिन ये तुमको एंट्री पास करना पड़ेगा, ये एंट्री मार्क्स, अ, नहीं पास करने का मार्क्स कटेगा, क्योंकि तुम बुक्स में इसको रखे नहीं रख सकते हो। जब फर्स्ट सितंबर को उसी के हाथ में बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल है तो कैंसिल करके खत्म करो ना उसको। डन है बात। Question number 4, X draws on Y a bill of exchange for 30,000 on 1st April 22 for 3 months. Y accepts the bill and sends it to X, who get it discounted for 28,800. X immediately remits 9,600. देख के समझ में आ रहा है 1/3। देख लो 9,600 डिवाइड बाय 28,800, 1/3 रेमिट कर दिया। On the due date, X being unable to remit the amount due accepts a bill for rupees 42,000 for 3 months, which is discounted by Y for चालीस एक सौ दस। एकदम डिट्टो पैटर्न नहीं बन गया। Y send 6740, ये एक्चुअल में 6740 नहीं है, पहला वाला जो अमाउंट है 2/3 और ये वाला अमाउंट। बात समझ में आ रहा है? मतलब ये बीस हजार छब्बीस हजार सात सौ चालीस है आउट ऑफ चालीस एक सौ दस, बोल तो कितना हो रहा है?
सर 26,740 कैसे हुआ? ये तो 6740 ये रहा, और ये 30,000 में से 20,000, फिर से टू थर्ड हो रहा है, फिर से टू थर्ड हो रहा है, हो रहा है ना टू थर्ड,
हाँ
ठीक है। Before the maturity of the bill X becomes bankrupt, his estate paying 50 paisa in a rupee. Give the journal entries in the books of X and Y.
ये होमवर्क में
एकदम डिट्टो समय है कि नहीं है? होमवर्क में करना चाहते हो? हाँ
ये खुद से करने का मन है। देखिए ये तो आप कर दे रहे हो, करवा दे रहे हो, इसको ऐसा लगा एक सवाल।
हाँ, एकदम डिट्टो सिमिलर क्वेश्चन अपने कर चुके हैं, तो ये होमवर्क में कर लेना। हम खाली कैलकुलेशन खाली थोड़ा सा करवाना चाहते हैं, 5 मिनट खाली डिस्कशन, खाली कैलकुलेशन डिस्कस कर देते हैं, बाकी जर्नल एंट्रीज का फ्लो और लेजर भी जरूर बनाना, क्योंकि लेजर बनाने से तुमको पूरा फुल कंफर्ट आता है कि हाँ कैसे सेटल हो रहा है, ठीक है। तो इसका कैलकुलेशन खाली बता देते हैं। एक्स ने वाई को बिल ड्रॉ किया और वाई ने एक्सेप्ट किया। एक्स के लिए बिल्स रिसीवेबल है और वाई के लिए बिल्स पेएबल है। कितने का? 30,000 का, ठीक है। फिर इसको डिस्काउंट कराया तो 28,800 मिला, बट उस 28,800 में से खाली 9,600 ही ट्रांसफर कर रहा है, तो इसका मतलब 1/3 और 2/3 का रेशियो चल रहा है पैसा यूज करने का। तो इसका मतलब डिस्काउंटिंग चार्जेस भी ये 800 बियर करेगा पहला वाला बिल का 800, और ये बियर करेगा कितना? 400। क्लियर है बात? अब जब अब इसके लिए बिल्स पेएबल है, इसको तो पे करना पड़ेगा ना, ये तो बिल्स बिल पे करेगा बैंक के पास, bank is the holder of the bill, ये जाकर के 30,000 पे करेगा बैंक को, बट इसको भी तो ट्रांसफर करना चाहिए था। X should had transfer 20,000 to Y. X बोला यार देख इतना पैसा भी है नहीं, तुम एक काम कर, अब इस बार तुम मेरे को बिल ड्रॉ कर। वो कितने का बिल ड्रॉ कर रहा है? 42,000 का। नया वाला बिल अब ये वापिस से एक्स और वाई, अब इस बार इसके लिए बिल्स पेबल, इस बार इसके लिए बिल्स रिसीवेबल, 42,000, 42,000, ठीक है। अब बताओ इसमें से एक्स कितना यूज कर रहा है? सर एक्स यूज कर रहा है, एक तो इसको जो 20,000 पहले ट्रांसफर कर देना चाहिए था वो, प्लस उसको 6750, Y send 6740 to X, out of total पैसा जो मिला हुआ है 40,110। अरे पैसा यूज करने के लिए तो 42 नहीं है ना भाई, पैसा यूज करने के लिए तो 40,110 ही है। उस 40,110 में से एक तो 20,000 वो अभी भी यूज कर रहा है जो पे करना था नहीं किया, अभी भी यूज किए जा रहा है वो, और प्लस 6740 उसको और मिल गया यूज करने के लिए, आउट ऑफ 4110।
एक्स इज यूजिंग इतना पैसा, तो again it gives you one third, sorry two third और वन थर्ड आ रहा है क्या वापस से? तो डिस्काउंटिंग चार्जेस कितना है देखो तो 42,000 माइनस चालीस एक सौ दस, दैट इज अठारह सौ नब्बे। तो ये डिस्काउंटिंग चार्जेस ये वाले बिल का, ये वाले बिल का डिस्काउंटिंग चार्जेस 1890 का टू बाई थ्री,
बारह सौ साठ।
बारह सौ साठ इसका खर्चा है और कितना 630 इसका खर्चा है। लेकिन अब जब ड्यू डेट आएगा तो ये पे कर नहीं पाएगा वापिस से। कौन, कौन बैंकरप्ट हो रहा है? एक्स। तो एक्स के हाथ में बिल्स पेबल है, वो पे नहीं कर पाएगा, बिल डिसऑनर कर देगा। ये वाला बिल डिसऑनर होगा, फर्स्ट वाला बिल डिसऑनर नहीं होगा क्योंकि वो तो वाई पे कर देगा। वाई के पास 42,000 में से 4110 आ जाएगा ना, वो उसमें से 30,000 पे कर देगा बैंक को, तो ये वाला बिल डिसऑनर ही नहीं हुआ। बट सेकंड वाला बिल के टाइम पर बिल डिसऑनर हो गया क्योंकि अब एक्स को पे करना था बिल्स पेबल, वो पे नहीं कर पा रहा है, बिल डिसऑनर हो जाएगा। तो इसका मतलब सर ये तो बिल डिसऑनर कर दिया, अगर ये बिल डिसऑनर कर देगा तो Y will have to pay 42,000 and इसका रिसीवेबल रहेगा 42,000 का टू थर्ड, 42,000 का टू थर्ड 28,000 एक्स से वाई को रिसीवेबल होगा, बट उसमें से 14,000 ही वो दे पाएगा। 14,000 इसके बुक्स में डेफिशिएंसी और वाई के बुक्स में बैड डेट 14,000 का। पूरा सम आई थिंक पिक्चराइज हो पाया जो अपने कर चुके हैं ऑलरेडी वो वाला। पक्का ना, कंफर्टेबल लग रहा है, हो जाएगा मैनेज। अच्छा कॉन्सेप्ट था, इसको एक बार काइंडली अभी ही फटाफट जाकर के रिकैप रिवाइज कर लो सो दैट एग्जाम में पक्का आए ऐसा विश करना। तो अब, अब अगर आ जाएगा एग्जाम में तो पक्का कर दोगे अच्छे से, ठीक है।